हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे संविधान का निर्माण यानी कि Framing of Constitution, जो CLASS 12 HISTORY का चैप्टर नंबर 15 है। तो इस वीडियो में हम काफ़ी सारे महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आएंगे, जो एक अंक वाले भी हैं, तीन अंक वाले भी और आठ अंक वाले भी। इसके साथ मानचित्र पर आधारित प्रश्न भी इसमें से लेंगे। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि इसमें हम सब कुछ कवर कर रहे हैं, लेकिन अगर आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखेंगे तो इस चैप्टर में इन प्रश्नों से बाहर कोई प्रश्न नहीं आने वाला है, ऐसा मेरा दावा है। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पहला क्वेश्चन है कि भारत का संविधान कब लागू किया गया, इसकी एक विशेषता का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ हमारे को बताना है कि संविधान लागू कब किया गया, वो डेट बतानी है और कोई सी एक इसकी खासियत भी बतानी है। तो इसका उत्तर होगा कि भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। तो ये तो हमने इसकी डेट बता दी। अब हमारे को इसकी कोई एक खासियत बतानी है। तो इसकी एक खासियत ये है कि यह विश्व का सबसे लंबा संविधान है, यानी कि longest constitution in the world ये है। तो दूसरा प्रश्न है, भारत के संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था, यानी कि कितना पीरियड लगा, कितना टाइम लगा, तो वो बताना है। तो इसको बनाने में 2 वर्ष 11 महीने और 18 दिन लगे थे। क्वेश्चन नंबर 3 है, भारतीय नौसेना के सिपाहियों का विद्रोह कब और कहाँ हुआ था, यानी कि भारतीय नौसेना जो हमारी नेवी है, इंडियन नेवी, उन्होंने कब विद्रोह किया वो समय बताना है और कहाँ पर किया था। तो इसका उत्तर है कि भारतीय नौसेना के सिपाहियों का विद्रोह 1946 में, यानी कि आज़ादी से पहले जब यहाँ पर ब्रिटेन का शासन था, तो 1946 में बसंत का जो मौसम था उस समय में बम्बई और अन्य शहरों में हुआ था, यानी कि ये जो है 1946 के शुरुआत की बात है। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, संविधान सभा के 6 सदस्यों की भूमिका महत्वपूर्ण रही। इन 6 सदस्यों के नाम हमारे को बताने हैं, यानी कि ये 6 सदस्य कौन थे। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि पहले हैं जवाहरलाल नेहरू, जो कि कांग्रेस के थे और हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री भी बने हैं। तो जवाहरलाल नेहरू का इसके संविधान सभा में योगदान था, क्योंकि आप जानते हैं कि वो पेशे से एक बैरिस्टर थे।
दूसरा है वल्लभ भाई पटेल, वो भी कांग्रेस से थे, वो भी पेशे से वकील थे, इसीलिए संविधान सभा में इनका भी योगदान काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये भी कांग्रेस के नेता थे, तो ये जो हैं हमारे प्रथम राष्ट्रपति भी रहे हैं, तो इन्होंने संविधान सभा के महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाई संविधान को बनाने में। और चौथे जो हैं और सबसे महत्वपूर्ण हैं वो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, जो कि एक प्रख्यात विधिवेत्ता थे, यानी कि कानून के विशेषज्ञ थे। विधि कहते हैं कानून को और वेत्ता मैंने जानने वाला, और अर्थशास्त्री यानी कि इकोनॉमिक्स भी थे। तो बी आर अंबेडकर जो थे उनका योगदान सबसे अधिक रहा है संविधान सभा के अंदर। और पांचवें हैं के एम मुंशी, जो कि एक प्रसिद्ध वकील थे और कांग्रेस के ये अध्यक्ष भी रह चुके थे। छठे हैं अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, जो कि वकील थे। तो ये जो छः जो हैं सदस्य थे जिन्होंने संविधान सभा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, संविधान सभा के कार्य में सहायता करने वाले दो प्रशासनिक अधिकारी कौन थे? तो उनके हमें नाम बताने हैं जो दो हमारे यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर जिन नौकरशाहों ने, जिन दो प्रशासनिक अधिकारियों ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, वो कौन थे, उनके नाम बताने हैं। तो तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा। पहले हैं वी एन राव, ये भारत सरकार के संवैधानिक सलाहकार थे, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। और दूसरे हैं एस एन मुखर्जी, ये मुख्य योजनाकार थे, यानी कि चीफ प्लानर थे। तो इनके विषय में अंबेडकर जी ने कहा है कि ये बेहद जटिल प्रस्तावों को भी सरलतम और स्पष्टतम कानूनी रूप में प्रस्तुत करने की उनकी क्षमता जो थी वो विरले ही लोगों में मिलती है, यानी कि उनका कोई मुकाबला नहीं किया जा सकता। तो उनकी प्रेजेंटेशन जो थी मुश्किल से मुश्किल प्रस्तावों को आसान तरीके से और स्पष्ट तरीके से प्रस्तुत करने की वो बहुत ज़बरदस्त थी। तो इनकी तारीफ़ डॉक्टर अंबेडकर ने खुद की है। क्वेश्चन नंबर छः है कि संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव कब और किसके द्वारा पेश किया गया, इसकी एक विशेषता का वर्णन कीजिए। तो उद्देश्य प्रस्ताव यानी कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो कब पास किया, यानी कि वो समय बताना है, और किसके द्वारा पेश किया गया ये भी बताना है। तो, तो इसका उत्तर होगा 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था। तो ये तो हो गया हमारा कब और किसने पेश किया। अब इसकी एक विशेषता का वर्णन भी हमें करना है।
तो वो दूसरे जो भाग है प्रश्न का, उसका उत्तर होगा कि इसमें भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सात है, उन्नीस सौ उन्नीस और 1935 के कानून के अंतर्गत कार्यपालिका के विषय में एक अंतर बताइए। यानी कि जो एग्जीक्यूटिव कमेटी थी उसमें कानून, तो इसका उत्तर होगा 1919 में कार्यपालिका को आंशिक रूप से प्रांतीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया था। यानी कि जो कार्यपालिका थी उसे आंशिक रूप से, यानी कि बहुत कम अधिकारों के साथ जो प्रांतीय विधायिका थी उसके प्रति उत्तरदायी बनाया गया था। जबकि 1935 में, यानी कि 1919 के में जो आंशिक रूप से थी, अब 1935 को कानून के अंतर्गत उसे लगभग पूरी तरह विधायिका के प्रति उत्तरदायी बना दिया गया था। यानी कि जो आंशिक रूप से उत्तरदायी थी उसे अब कम्प्लीटली पूरे पूर्ण रूपेण जो है उत्तरदायी बनाया गया। क्वेश्चन नंबर आठ है कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का पक्ष लेने वाले किसी एक नेता का नाम बताना है आपको। तो इसका उत्तर होगा कि संयुक्त प्रांत के कांग्रेसी सदस्य आर वी धुलेकर ने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का पक्ष लिया था। आप किसी अन्य का भी नाम लिख सकते हैं, लेकिन आर वी धुलेकर जो हैं इस मामले में सबसे प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने का पक्ष लिया था। क्वेश्चन नंबर नौ है, केंद्र को शक्तिशाली बनाने का पक्ष लेने वाले दो सदस्यों के नाम बताइए। यानी कि किन दो लोगों ने कहा, दो मेंबरों ने कहा कि केंद्र को यानी कि सेंटर को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार देकर शक्तिशाली बनाना चाहिए। तो इसका उत्तर होगा, पहला है गोपाल कृष्ण अय्यर और दूसरे हैं बी आर अंबेडकर और तीसरे हैं बालकृष्ण शर्मा। तो आप इनमें से किन्हीं दो का नाम जो है यहाँ पर दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, संविधान के एक केंद्रीय अभिलक्षण का उल्लेख कीजिए जिस पर काफ़ी हद तक सहमति थी। तो यहाँ पर आपको एक सेंट्रल फीचर बताना है Constitution का कि जिस पे केंद्रीय अभिलक्षण बताना है जिस पे सभी लोग जो है लगभग एकमत थे। तो इसका उत्तर होगा वयस्क मताधिकार का एक मामला था जिसमें वयस्क लोगों को जो है मताधिकार दिया गया, यानी कि वोट डालने का अधिकार दिया गया। उस पर सभी लोग सहमत थे कि वयस्क व्यक्ति को ही मताधिकार देना चाहिए। और दूसरा था धर्मनिरपेक्षता की नीति। तो इन दो मुद्दों पर सभी जो सदस्य थे वो एक साथ सहमत थे।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि विभिन्न समूह अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटी शब्द को किस प्रकार परिभाषित कर रहे थे, यानी कि जो भारत के अंदर उस समय जो विभिन्न समूह थे, विभिन्न लोग थे, विभिन्न विचारधाराओं के लोग थे, वो अल्पसंख्यक शब्द को किस प्रकार परिभाषित कर रहे थे, उनके विचार बताने हैं। तो इसका उत्तर होगा कि विभिन्न समूहों ने अल्पसंख्यक शब्द को निम्नलिखित तरीकों से परिभाषित किया था। पहला है एन जी रंगा। तो एन जी रंगा के अनुसार अल्पसंख्यक शब्द की व्याख्या आर्थिक स्तर पर की जानी चाहिए। उनकी नज़र में असली अल्पसंख्यक गरीब और दबे कुचले लोग थे, यानी कि बहुत जो गरीब थे और जिनको समाज ने दबाया, वो दोनों ही इसमें अल्पसंख्यक आते हैं। तो अल्पसंख्यक शब्द का अर्थ धार्मिक आधार या भाषाई आधार पर ना लेकर उन्होंने आर्थिक रूप से लिया और उन्होंने गरीब और दबे कुचले लोगों को जो समाज में जिन्हें दबा दिया गया, अधिकारों से वंचित कर दिया गया, वो लोग जो है उनकी नज़र में अल्पसंख्यक थे। और उनके लिए ज़रूरी था कि ऐसी परिस्थितियाँ बनाई जाएँ जहाँ संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों का जनता प्रभावी ढंग से प्रयोग कर सके। तो रंगा ने कहा कि उन्हें सहारों की ज़रूरत है, यानी कि ये गरीब और दबे कुचले लोगों का जो अल्पसंख्यक शब्द जिनके लिए उन्होंने प्रयोग किया, तो उन्हें सहारों की ज़रूरत है और उन्हें एक सीढ़ी चाहिए। तो दूसरे हैं जयपाल सिंह। तो जयपाल सिंह ने संख्या की दृष्टि से आदिवासियों को अल्पसंख्यक नहीं माना, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ये संख्या में काफ़ी अधिक हैं तो इनको वो अल्पसंख्यक नहीं मानते थे, परंतु उनको संरक्षण प्रदान करने की आवश्यकता पर उन्होंने जोर दिया कि आदिवासी लोगों को जो समाज के दबे कुचले गरीब वर्ग में आते थे, तो उनको जो है उन्होंने संख्या के आधार पर अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग उनके लिए करने से मना किया, लेकिन वो चाहते थे कि इनको संरक्षण जरूर दिया जाए। तीसरे हैं मद्रास के सदस्य जे नागप्पा। तो उन्होंने कहा कि संख्या की दृष्टि से हरिजन अल्पसंख्यक नहीं है, क्योंकि वो समाज का एक बहुत बड़े वर्ग का प्रतिनिधित्व करते थे। तो जनसंख्या में उनका हिस्सा 20 से 25 प्रतिशत है, परंतु उन्हें सदा समाज व राजनीति में हाशिए पर रखा गया है। तो हाशिए का मतलब होता है किनारे पर, यानी कि उन्हें अधिकारों से वंचित रखा गया। 20 से 25 प्रतिशत आबादी का प्रतिनिधित्व करते हुए भी हरिजन जो लोग थे उनको वो समाज में अधिकार नहीं मिले जो उन्हें मिलने चाहिए थे। तो इसीलिए जो है जे नागप्पा ने हरिजनों को अल्पसंख्यक मानने से इनकार किया।
चौथे हैं मद्रास के ही दक्षिणी वेलायुधान, जो एक महिला सदस्य थी, उन्होंने कहा कि वह सात करोड़ हरिजनों को अल्पसंख्यक नहीं मानती, परंतु उन्होंने उनकी सामाजिक अपंगताओं का अंत करने पर बल दिया। यानी कि वो कह रही थी कि जो जनसंख्या में सात करोड़ हरिजन हैं उनको अल्पसंख्यक नहीं कहा जाना चाहिए, लेकिन उनके साथ जो सामाजिक रूप से जो विसंगतियां हुई हैं, परेशानियां हुई हैं या उनको दबाया गया है, उनको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रांतों को ज़्यादा शक्तियों के पक्ष में क्या तर्क दिए गए? यानी कि प्रांतों को ज़्यादा शक्तियां मिलने चाहिए सेंटर के बजाय, तो उसके लिए क्या तर्क दिए गए? तो इसका उत्तर होगा कि प्रांतों को ज़्यादा शक्तियों के पक्ष में निम्नलिखित तर्क दिए गए। पहला है कि प्रांतों के अधिकारों की सबसे तगड़ी हिमायत मद्रास के सदस्य के संतनम ने पेश की। तो उन्होंने कहा कि ना केवल राज्यों को बल्कि केंद्र को मजबूत बनाने के लिए भी शक्तियों का पुनर्वितरण जरूरी है। वो चाहते थे कि हम राज्यों को तो मजबूत बनाया ही जाए, साथ ही साथ केंद्र भी मजबूत होना चाहिए, लेकिन केंद्र तभी मजबूत होगा अगर राज्यों को शक्तियों का पुनर्वितरण किया जाएगा, यानी कि शक्तियाँ बांट दी जाएंगी। उनके अनुसार यह गलतफहमी है कि तमाम शक्तियां केंद्र को देने से वह मजबूत हो जाएगा। वो ये कह रहे हैं कि अगर सारी शक्तियां केंद्र के पास दे दी जाएं, सभी अधिकार केंद्र को दे दिए जाएं, तो केंद्र मजबूत हो जाएगा। ये गलतफहमी है, क्योंकि वो मानते थे कि ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि अगर सभी शक्तियां उनको दे दी जाएंगी तो केंद्र के पास ज़रूरत से अधिक जिम्मेदारियां होंगी, तो वो है उनको प्रभावी ढंग से पूर्ण नहीं कर पाएगा, उसके कार्य अधूरे रह जाएंगे कि बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियों का बोझ लाद दिया जाएगा। तो उससे क्या होगा कि प्रांतों में उनके प्रति असंतोष की भावना उत्पन्न हो जाएगी। उनके अनुसार कुछ दायित्वों में कमी करने से और उन्हें राज्यों को सौंपने से केंद्र अधिक मजबूत हो सकता है, क्योंकि इसके से इस तरह से राज्यों को और केंद्रों के बीच में सारी शक्तियों का अगर विभाजन कर दिया जाए तो उससे केंद्र भी मजबूत होगा और राज्य भी मजबूत होंगे। तो संतनम के अनुसार शक्तियों का मौजूदा वितरण जो है वो राज्यों को पंगु यानी कि हैंडीकैप बना देगा, डिसेबल बना देगा और वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, कोई विकास कार्य नहीं कर पाएंगे। तो राज्यों के पास विकास और शिक्षा संबंधी कार्यों के लिए धन उपलब्ध होना आवश्यक है।
तो ये विकास कार्यों के लिए और शिक्षा को जो उनके अधिकार क्षेत्र में दिया गया था उसके लिए धन भी उपलब्ध होना चाहिए। तो अन्यथा कुछ ही वर्षों में सारे प्रांत केंद्र के विरुद्ध उठ खड़े होंगे। तो उनका संतनम जी का ये विश्वास था कि अगर केंद्र सारी शक्तियाँ अपने पास रख लेगा तो उससे प्रांत जो हैं वो नाराज़ हो जाएंगे और उनका क्योंकि कार्य अच्छे से संपन्न नहीं हो पाएगा, इसलिए विद्रोह की भावना केंद्र के प्रति उठ खड़ी होगी। तो प्रांतों के कई सदस्यों का विचार है कि समवर्ती सूची और केंद्रीय सूची में कम से कम विषय रखे जाएं। यानी कि समवर्ती सूची वो है जिस पे केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं और केंद्रीय सूची में केवल सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्रीय सरकार ही कानून बना सकती है। तो उनका विचार था प्रांतों के कई सदस्यों का कि इनमें कम से कम विषय रखे जाएं और ज़्यादातर जो विषय हैं वो राज्य सूची में रखे जाने चाहिए प्रांतों को, जिससे अधिक अधिकार मिल सके। उड़ीसा के एक सदस्य ने चेतावनी दी कि शक्तियों के बेहिसाब केंद्रीकरण के कारण केंद्र बिखर जाएगा। तो उन्होंने ये कहा था कि अगर सारी शक्तियां अगर केंद्रीकरण कर दिया गया और केंद्र को ही दे दी गई सारी शक्तियां, तो उससे केंद्र जो है बिखर जाएगा, क्योंकि प्रांत जो हैं फिर उनसे अलग होने का प्रयास करने लग जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, महात्मा गांधी को ऐसा क्यों लगता था कि हिंदुस्तानी राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए? तो यहाँ हिंदुस्तानी का मतलब हिंदी से नहीं है, बल्कि ये हिंदी और उर्दू की मिक्स भाषा है जो हिंदू और मुसलमानों दोनों द्वारा समान रूप से बोली जाती थी। तो, तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि महात्मा गांधी के अनुसार हिंदुस्तानी राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए क्योंकि इसको लोग आसानी से समझ सकते थे। तो महात्मा गांधी को पता था कि हमारे देश में अधिकतर लोग जो हैं या तो हिंदू हैं या मुस्लिम हैं, तो ये हिंदुस्तानी क्योंकि हिंदी और उर्दू का मिक्स रूप थी जो हिंदुस्तानी कहलाती थी, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग समझ सकते थे, इसीलिए भी क्योंकि ज़्यादा लोगों का प्रतिनिधित्व करती थी, इसीलिए इसको राष्ट्रीय भाषा होना चाहिए। दूसरा ये है कि हिंदी और उर्दू के मेल से बनी हिंदुस्तानी जो है भारतीय जनता के एक बहुत बड़े बहुभाग में बोली जाने वाली भाषा थी। और तीसरा ये है कि यह विविध संस्कृतियों के आदान प्रदान से समृद्ध हुई एक सांझी भाषा थी। तो यहाँ पर भारतीय जो भाषाएं थी उनके मुकाबले हिंदुस्तानी भाषा जो थी वो हिंदू और मुस्लिम दोनों के संस्कारों संस्कृतियों में पलकर बड़ी हुई थी, शब्दों का आदान प्रदान हुआ था। तो ये एक सांझी भाषा थी जो इस तरह से सांझे मेल से आदान प्रदान से अलग-अलग संस्कृतियों के आदान प्रदान से समृद्ध हुई थी, रिच हुई थी। तो इसीलिए ये एक ऐसी भाषा थी जो आसानी से अपनाई जा सकती थी।
और उनके अनुसार इसके कई स्रोतों से नए शब्द जुड़ गए। इसमें विभिन्न स्रोतों से इसमें नए नए शब्द जुड़े। कभी कुछ हमने उर्दू से लिए, कुछ अरबी से लिए, कुछ अंग्रेजी से लिए, इस तरह से अलग-अलग स्रोतों से नए नए शब्द इसमें जुड़ जाने से और विभिन्न क्षेत्रों के लोग जो हैं इसको आसानी से समझ गए सकते थे, क्योंकि वहाँ की स्थानीय भाषाएँ के शब्द भी उसमें जोड़ लिए गए थे। तो इस तरह से हिंदुस्तानी एक ऐसी भाषा हो गई थी और वहाँ के लोग जो हैं, एक बड़े भूभाग के लोग इसे आसानी से समझ रहे थे। अतः यह एक बहुसांस्कृतिक भाषा विविध समुदायों के बीच संचार की संचार की आदर्श भाषा हो सकती है। यह हिंदू और मुसलमानों को उत्तर और दक्षिण के भारत को, जो यहाँ पे उत्तर और दक्षिण भारत के लोग हैं और हिंदू और मुस्लिम जो बड़े वर्ग थे विभिन्न अलग-अलग धर्मों के, इनको एकता के सूत्र में बाँध सकती थी। तो इस तरह से क्योंकि बड़े भूभाग में बोली जाती थी, उत्तर भारत में तो बहुसंख्यक बोली जाती थी, लेकिन दक्षिण के भी काफ़ी जो हिस्से में जो ये समझी जाती थी। इस तरह से उत्तर और दक्षिण को भी जोड़ सकती थी और क्योंकि हिंदी और उर्दू के मेल से बनी थी तो हिंदू और मुसलमानों को भी ये आपस में एकता के सूत्र में बाँध सकती थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, संविधान निर्माण के समय देश की अवस्था का वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, संविधान निर्माण के समय देश की अवस्था निम्नलिखित प्रकार की थी। तो पहला है कि यह समय महान आशाओं और भाषण मोहभंग का था, यानी कि जो आशाएँ थी और भाषणों से लोगों का मोहभंग हो चुका था, क्योंकि आज़ादी के साथ ही, देश की आज़ादी के साथ ही विभाजन भी हुआ था, जिसमें बहुत ज़्यादा मारकाट हुई और लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया था। तो इसी तरह की देश में ऐसी अवस्था थी जब संविधान का निर्माण हो रहा था। तो विभाजन का जो बहुत बड़ा काला साया जो था वो उस समय देश के ऊपर था। इसके अलावा लोगों के दिमाग में 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन, सुभाष चंद्र बोस द्वारा आज़ाद हिंद फौज बनाकर जो सशस्त्र संघर्ष किया गया स्वतंत्रता पाने के लिए, उनकी यादें भी थी। साथ ही साथ 1946 में जो बम्बई में शाही भारतीय नौसेना ने विद्रोह किया था उसकी भी यादें थी। और 40 के दशक के अंतिम वर्षों में देश के विभिन्न भागों में जो किसान आंदोलन हुए थे, नील की खेती या करों को लेके जो कठिन जो लगान वगैरह के लिए जो आंदोलन हुए थे, उनका भी एक याद जो थी अभी तक उनके दिमाग में कायम थी। इसके अलावा अगस्त 1946 में देश के उत्तरी और पूर्वी भाग में हिंसात्मक घटनाएँ शुरू हो चुकी थी और देश के विभाजन की घोषणा से नरसंहार में वृद्धि हुई थी, यानी कि जो देश का जैसे ही विभाजन शुरू हुआ तो हिंदू, मुस्लिम और सिखों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर वह अपने बहुसंख्यक भाग में जाने का प्रयास जो था उस के द्वारा जो है मतलब काफ़ी हिंसात्मक घटनाएँ हुई, उन लाखों लोगों की जानें गई और एक करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं वो घर बार और संपत्ति छोड़कर भारत आए पाकिस्तान से या भारत से पाकिस्तान उनको जाना पड़ा। तो इन शरणार्थियों की समस्या बहुत गंभीर थी और ये जो रिफ्यूजी लोग थे जो भारत से पाकिस्तान या पाकिस्तान से भारत आए थे, तो उनकी समस्या भी देश के सामने थी। तो उनको पुनर्स्थापित करना, पुनः बसाना एक गंभीर समस्या देश के सामने थी। इसके अतिरिक्त देसी रियासतों की समस्या भी थी, यानी कि जो देसी रियासतें भारतीय संघ में शामिल हो गई थी और उन या शामिल अभी नहीं हो रही थी, उनको भी देश में शामिल करना या उन पे नियंत्रण रखना एक समस्या थी। इसके उनमें से कई स्वतंत्र राज्यों की स्थापना का सपना देख रहे थे, जैसे हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर वगैरह के जो नवाब थे वो देश के साथ मिलके नहीं रहना चाहते थे और अपना अलग ही राग अलाप रहे थे। स्वतंत्र राज्य की स्थापना करने की भी बहुत से देसी रियासतों के राजा सपने देख रहे थे, तो वो भी एक समस्या थी। अगर ऐसा होता तो भारत एक के स्थान पर अनेक स्वतंत्र राज्य हो जाते, तो इस तरह से भारत जो है वो दो के बजाय कई भागों में बट जाता। तो देसी रियासतों को नियंत्रित रखना भी एक बहुत बड़ी समस्या उस समय देश के सामने थी। तो इन परिस्थितियों में संविधान सभा के सदस्यों के विचारों पर गहरा प्रभाव पड़ा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, संविधान सभा में भारतीय विचारों की विविधता किस प्रकार प्रतिबिंबित हुई? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के सुझावों के अंतर्गत किया गया था। और चुनावों की बात करते हैं तो संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव 1946 के प्रांतीय चुनावों के आधार पर किया गया था और इसमें ब्रिटिश भारतीय प्रांतों द्वारा भेजे गए सदस्यों के अतिरिक्त, यानी कि जो ब्रिटिश शासनकाल में जो भारतीय प्रांत थे उन्होंने जो सदस्य भेजे थे उसके अतिरिक्त रियासतों के प्रतिनिधि भी थे, जो देसी रियासतें थी उनके प्रतिनिधि भी इसमें सम्मिलित किए गए थे। उन्हें इसीलिए शामिल किया गया था क्योंकि ये राज्य भी एक एक करके भारतीय संघ में शामिल हो चुके थे। तो सदस्यों की प्रकृति कैसी थी, यानी कि उनका नेचर कैसा था, तो संविधान सभा में 300 सदस्य थे, इनमें बयासी प्रतिशत सदस्य कांग्रेस के थे और परंतु यह सदस्य विभिन्न वर्गों, जातियों और संप्रदायों का प्रतिनिधित्व करते थे। जो भी इसके सदस्य थे वो अलग-अलग जाति, वर्गों और संप्रदायों को प्रतिनिधित्व करने वाले थे। तो हर वर्ग, जाति और संप्रदाय से प्रतिनिधि इसमें लिए गए थे ताकि वो अपना रिप्रेजेंटेशन संविधान सभा में कर सकें।
कुछ सदस्य निरीश्वरवादी और धर्मनिरपेक्ष थे, यानी कि जो ईश्वर में विश्वास नहीं करते थे, तो इस तरह के भी धार्मिक आधार पर अलग जो लोग थे, जो आप कह सकते हैं कि नास्तिक टाइप के जो लोग थे, वो सदस्य भी इसमें शामिल थे। यानी कि खाली हिंदू, मुस्लिम, सिख आदि धर्मों के प्रतिनिधि ही नहीं लिए गए थे, बल्कि इसमें निरीश्वरवादी, धर्मनिरपेक्ष या नास्तिक लोगों को भी स्थान दिया गया था। एंग्लो इंडियन सदस्य जो है फ्रैंक एंथनी, एंग्लो इंडियन का मतलब है जिनमें माता पिता में से एक भारतीय और एक अंग्रेज होता है, उन्हें एंग्लो इंडियन कहते थे। तो ए, उन, इस वर्ग से एक सदस्य थे फ्रैंक एंथनी। तो उनके शब्दों में कुछ तकनीकी रूप से कांग्रेस के, परंतु आध्यात्मिक स्तर पर आरएसएस और हिंदू महासभा के सदस्य थे। तो ये कहते हैं कि आरएसएस जो एक संस्था है और हिंदू महासभा, तो उसके भी सदस्य थे। कुछ सदस्य समाजवादी थे तो कुछ जमींदारों के समर्थक थे, यानी कि कुछ समाजवाद में विश्वास करते थे। आ, समाजवाद का मतलब है कि समाज के सभी वर्गों को बराबर अधिकार मिलने चाहिए, और कुछ जो है जमींदारों के समर्थक थे, यानी कि एक विशेष वर्ग को, जो जमींदारों का वर्ग था, साधन संपन्न था, जिनका भू संपत्ति और संसाधनों पे कब्जा था, तो उनके भी समर्थक लोग थे। कांग्रेस ने विभिन्न जातियों और धर्मों का प्रतिनिधित्व करने के लिए कुछ स्वतंत्र सदस्यों और महिलाओं को भी नामांकित किया था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि कांग्रेस ने अलग-अलग क्षेत्रों से, अलग-अलग धर्मों से, अलग-अलग जातियों और वर्गों से विभिन्न विचारों वाले लोगों को, चाहे वो किसी भी धर्म संप्रदाय या प्रांत के हों, महिला हों या पुरुष हों, उनको नामांकित किया था। कुछ विधि विशेषज्ञ भी थे, यानी कि कानून के जो जानकार थे उनको भी इसमें शामिल किया गया था। इस प्रकार संविधान सभा के चुनाव चाहे अप्रत्यक्ष रूप से हुए हों, परंतु इसमें सभी वर्गों, जातियों, संप्रदायों व महिलाओं को प्रतिनिधित्व दिया गया था और वे सभी जो प्रतिनिधि यहाँ पर उपस्थित थे। क्वेश्चन नंबर सोलह, आदिवासियों के बारे में संविधान सभा में उठाई गई समस्याओं की व्याख्या कीजिए, वे उनके लिए क्या चाहते थे? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, आदिवासियों के बारे में संविधान सभा में आदिवासियों के शोषण और उनके प्रतिनिधित्व की समस्याओं की चर्चा की गई थी। यानी कि आदिवासियों का जो सदियों से शोषण हो रहा था और उनको लोकतंत्र में किस प्रकार से प्रतिनिधित्व दिया जाए, उस पर चर्चा की गई और इसके लिए उनकी निम्नलिखित मांगे थी। एन जी रंगा ने कहा कि अल्पसंख्यकों या आदिवासियों की व्याख्या आर्थिक स्तर पर की जानी चाहिए। तो उनके अनुसार अल्पसंख्यकों या आदिवासियों को की व्याख्या करने के लिए उनकी संख्या को आधार ना बनाकर आर्थिक स्तर को आधार बनाया जाना चाहिए। संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों का जनता प्रभावी ढंग से प्रयोग कर सके, इस प्रकार की परिस्थितियाँ होनी चाहिए। तो ये एन जी रंगा जी के विचार थे। तो जयपाल सिंह ने आदिवासियों को संरक्षण प्रदान करने पर बल दिया और कहा कि आदिवासियों को प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए सीटों के आरक्षण की व्यवस्था आवश्यक है। तो जयपाल सिंह ने कहा कि आदिवासियों को जो प्रतिनिधित्व की यहाँ जो समस्या की चर्चा हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि इनको प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए इनकी सीटें जो हैं वो रिजर्व कर देनी चाहिए, आरक्षित कर देनी चाहिए। तो इससे अन्य लोगों को आदिवासियों की आवाज़ सुनने और उनके पास आने के लिए विवश किया जा सकेगा, अन्यथा आदिम और पिछड़ा मानते हुए शेष समाज उन्हें हिकारत की दृष्टि से देखता है। तो उन्होंने कहा कि जब इस तरह से उनको प्रतिनिधित्व मिल जाएगा, क्योंकि उन्हीं की सीटों पर उन्हीं के लोग ही खड़े होंगे, उनके प्रतिनिधि ही खड़े होंगे, तो उनकी आवाज़ को सुना जा सकेगा। और उस नहीं तो वो जो है उसी तरह से आदिम, मैंने प्राचीन काल से जो वो पिछड़े हुए थे, आदिम अवस्था में रह रहे थे, जंगली अवस्था में रह रहे थे, तो और शेष समाज जो है हमारा, जो कि अपने आप को नागरिक या सामाजिक कहते हैं, वो उनको हिकारत यानी कि नीची दृष्टि से देखते थे, उनको पसंद नहीं करते थे। तो वह आदिवासियों और शेष समाज के बीच भावनात्मक और भौतिक फासले को ख़त्म करना चाहते थे। वो चाहते थे जयपाल जी कि आदिवासियों को और जो समाज, शेष समाज है, जो सभ्य समाज कहलाता है, उनके बीच में जो ये भावनात्मक और भौतिक फासले थे, भावनात्मक का मतलब सोच विचार में जो फासले थे और भौतिक फासलों का मतलब है आर्थिक आधार पर जो फासले थे, उनके रहन सहन और उनके जीवन स्तर में जो अंतर था, उन फासलों को वो ख़त्म करना चाहते थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, संविधान सभा के अनेक सदस्यों ने दलित वर्गों के हितों का समर्थन क्यों किया? संविधान सभा ने अंततः उसके लिए क्या संतुति की? तो इसका जो उत्तर इस प्रकार होगा कि संविधान सभा के अनेक सदस्यों द्वारा दलित वर्गों के हितों का समर्थन करने का मुख्य कारण यह था कि वह जनसंख्या का 20 से 25 प्रतिशत भाग थे, परंतु उन्हें जाति विभाजित समाज के सामाजिक कायदे कानूनों और नैतिक मूल्य मान्यताओं द्वारा अपंग बनाया गया था। तो यहाँ ये बात ध्यान रखने वाली है कि जो दलित वर्ग है वो जनसंख्या का 20 से 25 प्रतिशत यानी कि हर पाँच में से एक या चार में से एक व्यक्ति जो है अगर वो दलित वर्ग का है और फिर भी इतनी भारी संख्या में होते हुए भी उनको जो है जातिगत आधार पर जो हमारा समाज विभाजित था, जो सामाजिक कायदे कानून थे, उसकी वजह से और नैतिक मूल्यों को जो मान्यताएँ दी गई थी, तो इस दलित वर्ग को उसमें जो है बहुत ही निचला स्तर दिया गया था, उन्हें दबा कर रखा गया था और एक तरह से अपंग बना दिया गया था, क्योंकि वो कोई भी कार्य अपनी योग्यता के अनुसार कर नहीं पा रहे थे, ना ही वो शिक्षा प्राप्त कर सकते थे और ना ही समानता का अधिकार मांग सकते थे। तो समाज ने उनकी सेवाओं और श्रम का प्रयोग तो किया था, यानी कि उनसे मेहनत तो करवाते थे और उनसे काम भी करवाते थे, परंतु उन्हें सामाजिक रूप से दूर रखा है। तो अन्य जातियों के लोग उनसे मिलते जुलते भी नहीं थे और उनसे सिर्फ काम करवाया जाता था, लेकिन मेल जोल नहीं रखा जाता था। उनके साथ वो खाना नहीं खाते थे और उन्हें मंदिरों में प्रवेश की भी मनाही थी, यानी कि वो मंदिरों में पूजा के लिए नहीं जा सकते थे, ना ही उनके साथ किसी तरह का खान पान का व्यवहार किया जाता था। इस प्रकार उनसे सामाजिक भेदभाव किया जाता था और उन्हें हर तरह से जो है प्रताड़ित किया जाता था। और संविधान सभा ने अंततः उसके लिए निम्नलिखित सुझाव दिए। तो इन सभी बातों पर विचार करने के बाद संविधान सभा ने जो विचार दिए, जो सुझाव दिए, वो इस प्रकार हैं। पहला कि अस्पृश्यता को अब कानूनन समाप्त कर दिया गया, यानी कि जो छुआछूत के भावना थी उसको कानून बनाकर समाप्त कर दिया गया और सार्वजनिक संस्थानों पर सभी लोग बिना किसी भेदभाव के आ जा सकते थे। विधायिकाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया गया और विधायिकाओं का मतलब है कि जो संसद या विधानसभा वगैरह में इनके सदस्यों की संख्या निश्चित कर दी गई, आ, तो उन वहाँ भी आरक्षण दिया गया और सरकारी नौकरियों में भी इनको आरक्षण दिया गया ताकि सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक आधार पर इनको सुदृढ़ किया जा सके। क्वेश्चन नंबर 18 है, उद्देश्य प्रस्ताव में किन आदर्शों पर जोर दिया गया था? तो यहाँ जो ऑब्जेक्टिव प्रपोजल था हमें बताना है उनमें किन किन आदर्शों पर जोर दिया गया था। तो इसका उत्तर इस प्रकार है कि उद्देश्य प्रस्ताव को 13 दिसंबर 1940 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में पेश किया गया था। तो ये एक अंक में भी कई बार आ जाता है कि उद्देश्य प्रस्तावों को किसने प्रस्तावित किया, तो इसका उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। तो इसमें जो है निम्नलिखित आदर्शों पर जोर दिया गया था। पहला ये है कि स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य, यानी कि भारत को एक स्वतंत्र और संप्रभु गणराज्य माना गया था। तो भारत एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य होगा, अर्थात यह पूर्णतः आंतरिक और बाहरी नियंत्रण से मुक्त होगा, यानी कि भारत जो है वो एक स्वतंत्र देश तो होगा ही, और संप्रभु का मतलब ये है कि सारी जो सत्ता है वो गणराज्य के रूप में यहाँ के नागरिकों और उनके द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के पास ही होगी और ये किसी भी बाहरी या आंतरिक शक्ति के नियंत्रण से मुक्त होगा। और इनका जो मुखिया होगा यानी कि प्रधानमंत्री जो होगा वो लोगों द्वारा नियंत्रित होगा। और दूसरा है कि नागरिकों को न्याय, समानता और स्वतंत्रता का वादा किया गया था कि सभी नागरिकों को न्याय मिलेगी, समानता मिलेगी और स्वतंत्रता मिलेगी। तो यह आश्वासन दिया गया कि सब नागरिकों को न्याय, समानता और स्वतंत्रता प्रदान की जाएगी। और तीसरा है अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करने का वचन दिया गया। यह वचन दिया गया था कि अल्पसंख्यकों, पिछड़े और जनजातीय क्षेत्रों में और जो दमित हैं यानी कि जिनका दमन किया गया है, दबाया गया है उनको, और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए पर्याप्त रक्षात्मक प्रावधान किए जाएंगे। तो उनके लिए ये प्रावधान करे गए कि उनके विशेष प्रावधान उनके लिए रखे गए ताकि उनको भी अन्य लोगों के समकक्ष लाया जा सके। तो उपर्युक्त उद्देश्यों को रेखांकित करते हुए नेहरू ने भारतीय प्रयोग को एक व्यापक ऐतिहासिक संदर्भ में प्रस्तुत किया और कहा कि उनकी नज़र बरबस अतीत में हुए, अतीत मैंने पिछले टाइम में हुए, भूतकाल में जो हुए थे, उन ऐतिहासिक प्रयोगों की ओर जा रही है जिनमें अधिकारों को ऐसे दस्तावेज तैयार किए गए थे। तो जो पहले से जो अधिकारों के जो दस्तावेज तैयार किए गए थे उन पे उनकी नज़र जो है जा रही थी। तो उन्होंने यह भी कहा कि कुछ मित्रों द्वारा लोकतांत्रिक शब्द का प्रयोग ना करने पर आपत्ति उठाई गई। नेहरू जी ने कहा कि क्योंकि यहाँ स्वतंत्र और संप्रभु गणराज्य शब्द यूज़ किया गया था तो लोकतांत्रिक शब्द का प्रयोग क्यों नहीं किया गया। तो इस पे उन्होंने कहा कि कुछ साथियों ने आपत्ति उठाई है, परंतु उनका कहना था कि गणराज्य शब्द में लोकतांत्रिक होना स्वाभाविक है, क्योंकि गणराज्य का मतलब भी ये होता है कि चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा शासन चलाया जाएगा, तो चुनेगा कौन, जनता ही चुनेगी। तो इसीलिए लोकतंत्र जो है वो गणराज्य का ही एक हिस्सा है, तो लोकतंत्र जो है इसी में छिपा हुआ होता है, तो अतः इसका प्रयोग जो है आवश्यक नहीं समझा गया। तो नेहरू ने कहा कि हम सिर्फ नकल करने वाले नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि ये नहीं है कि हमने दूसरे देशों का संविधान जो है कॉपी कर लिया है, उसकी नकल मार ली है, ऐसा नहीं है। हमने अपने देश की परिस्थितियों के और यहाँ के लोगों के हिसाब से ही उसका निर्माण किया है। तो उन्होंने कहा कि भारत में शासन की जो व्यवस्था हमारे लोगों के स्वभाव के अनुरूप और स्वीकार्य होगी उसी को अपनाया जाएगा। तो ये नहीं है कि दूसरे देशों का कानून देखकर हम उसी प्रकार से अपना कान देश के कानून बना लेंगे। तो उन्होंने कहा कि यहाँ जो कानून व्यवस्था बनाई जाएगी वो यहाँ के लोगों के स्वभाव यानी कि रहन सहन और उनके रीति रिवाजों के अनुरूप होगी और वो उन्हें स्वीकार्य भी होगी, उसी को वो अपनाएंगे।
तो भारतीय संविधान का उद्देश्य बताते हुए लोकतंत्र के उदारवादी विचारों और आर्थिक न्याय के समाजवादी विचारों का समावेश करने और इन विचारों पर रचनात्मक ढंग से सोचने की आवश्यकता पर बल दिया गया। तो उन्होंने कहा कि जो उदारवादी विचार थे और आर्थिक न्याय को बढ़ावा दे रहे थे, समाजवादी विचार थे, तो उन विचारों को जो है उन्होंने इसमें सम, भारतीय संविधान का बनाते टाइम उनको इसमें मिलाया गया, समावेश किया गया और विचारों में रचनात्मकता को के से सोचने की आवश्यकता पर भी उन्होंने बल दिया था। क्वेश्चन नंबर 19 है, वे कौन सी ऐतिहासिक ताकतें थी जिन्होंने संविधान का स्वरूप तय किया? तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, वे ऐतिहासिक शक्तियाँ जिन्होंने संविधान का स्वरूप तय किया निम्नलिखित थीं। तो पहला है स्वतंत्रता और विभाजन का एक साथ होना, यानी कि भारत जब स्वतंत्र हुआ, स्वतंत्रता मिली, तो उसके साथ साथ भारत को विभाजन भी झेलना पड़ा। तो भारत को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में जो स्वतंत्रता प्राप्त हुई, परंतु साथ ही देश का विभाजन भी हो गया था और इसे भारत और पाकिस्तान दो देशों में बांट दिया गया था। तो विभाजन के साथ जो उथल-पुथल हुई उसमें असंख्य लोगों की मृत्यु हुई थी, क्योंकि हिंदू, मुस्लिम और सिख जो हैं अपने बहुसंख्यक क्षेत्र की तरफ, यानी कि हिंदू और सिख जो पाकिस्तान में रह रहे थे वो जो है भारत, वर्तमान भारत की तरफ को चल दिए, और जो मुस्लिम लोग थे जो पाकिस्तान जाना चाहते थे तो वो यहाँ से पाकिस्तान की तरफ चल दिए। तो इस आदान प्रदान में, लोगों के आने जाने में जो है बहुत से लोगों की मृत्यु हुई, उन्हें मार काट दिया गया, उनके घरों पे, उनके व्यापार पे कब्जे कर लिए गए, लोगों के घर बार उजड़ गए और उनको एक नए सिरे से अपना जीवन फिर से नए तरीके से नई जगह पर आकर जीरो से शुरू करना पड़ गया था। तो ये विभाजन की वजह से जो है लोगों को बहुत दर्द उठाना पड़ा, विशेषकर पंजाब और बंगाल के क्षेत्र में, जहाँ पर धर्म के आधार पर पाकिस्तान को भारत से अलग करके बनाया गया था। विस्थापितों की समस्या एक भीषण समस्या थी। तो ये जो विस्थापित होकर रिफ्यूजी लोग आए थे, इनके को दोबारा से बसाना जो भारत सरकार के लिए एक बहुत बड़ी समस्या थी। तो इस समस्या से निपटना जो है एक शक्तिशाली केंद्र द्वारा ही संभव था। तो इसका समाधान करने के लिए एक शक्तिशाली केंद्र की आवश्यकता थी, जिसे विशेषाधिकार दिए जाएं ताकि नरसंहार पर नियंत्रण किया जा सके और शांति की स्थापना करके देश को उन्नति के पथ पर लाया जा सके। तो इसके लिए जो है केंद्र को विशेष अधिकार और विशेष कानून बनाकर उनको रखा जाना था, क्योंकि जो ये विस्थापित लोग थे, ये किसी एक राज्य में नहीं जाके बसे थे, विभिन्न जगह पे गए थे। तो विभिन्न क्षेत्रों और विभिन्न राज्यों के लोगों के को के में द्वारा उनको वहाँ से स्थानीय लोगों द्वारा बाहर ना निकाला जाए, इसके लिए एक शक्तिशाली केंद्र की आवश्यकता थी जो वहाँ पर उनको बसा भी सके और शांति भी स्थापित करके आगे देश को उन्नति के पथ पर ले जा सके। ये तो जो विविधताओं का देश है भारत। भारत में अलग अलग धर्म अलग अलग भाषा, जाति, संस्कृतियों के लोग रहते हैं और अल्पसंख्यक वर्ग भी यहाँ पर रहता है। तो भारत एक विशाल और विविधताओं का देश है। इसमें अल्पसंख्यक और आदिवासी भी सम्मिलित हैं, वो भी यहाँ पर रहते हैं। तो बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक और सभ्य और आदिवासी सभी प्रकार के लोग यहाँ रहते हैं। तो इनमें ऐसे वर्ग भी सम्मिलित थे जिनके साथ सैकड़ों वर्षों से भेदभाव की नीति व व्यवहार किया गया था। और तीसरा है देसी रियासतों की समस्या। तो कुछ देसी रियासतें जो थी उनको सरदार पटेल ने अपने अथक प्रयासों के द्वारा भारतीय संघ में सम्मिलित कर लिया था। तो उनके प्रयत्नों की वजह से जो ये गणराज्य में सम्मिलित हो तो गई थी, लेकिन इनको नियंत्रित रखना, उनके आगे जो राजाओं ने अपनी संपत्तियाँ भारत सरकार को सौंपी थी, तो उनके साथ आगे किस प्रकार से उनका खर्चा चलाने के लिए उनको जो किस प्रकार उनको क्या-क्या सुविधाएँ देनी पड़ेंगी, तो ये सब बातों पर भी विचार उनको करना पड़ा था। तो ये जो है एक बड़ी समस्या थी। तो उसमें सम्मिलित होने के पश्चात ये आवश्यक था कि सरकार का स्वरूप एकात्मक ना होकर संघात्मक हो। तो ये ज़रूरी था क्योंकि देसी रियासतें किसी एक क्षेत्र विशेष में नहीं थी, संपूर्ण भारत में अलग-अलग जगह फैली हुई थी। तो सरकार का स्वरूप अगर एकात्मक होता या केंद्रीकृत कर दिया जाता तो फिर उनके साथ बड़ी दिक्कत हो सकती थी। इसलिए संविधान बनाते टाइम सरकार का स्वरूप एकात्मक ना करके संघात्मक बनाया गया ताकि सभी को संतुष्ट किया जा सके। अंततः संविधान में संघात्मक ढांचा अपनाया गया और राजाओं नवाबों को प्रीवी पर्स प्रदान किए गए। तो प्रीवी पर्स का मतलब होता है उनका जो खर्चा चलाने के लिए जो उनको धन दिया जाता है, एक तरह से आप उसको पेंशन भी कह सकते हैं या एक अमाउंट होता है जो उनको दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी रियासतें भारत सरकार को सौंप दी थी, लेकिन वो अपना पहले वाला ही शान शौकत से रह सकें, इसीलिए जो उनको धन दिया जाता था भारत सरकार द्वारा उसे प्रीवी पर्स कहा जाता था। तो उन्हें प्रीवी पर्स प्रदान किए गए, जो बाद में 1971 में इंदिरा गांधी जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थी, उन्होंने इस विशेषाधिकार को जो अलोकतांत्रिक भी था उसको समाप्त कर दिया, क्योंकि इससे लोगों के खून पसीने की और कर द्वारा दी गई जो धन था उसको कुछ विशेष लोगों को सिर्फ इस आधार पर देना उन्हें स्वीकार्य नहीं था कि वो राजा या नवाब रहे थे, तो इसीलिए इसको 1971 में समाप्त कर दिया गया था। तो संविधान बनाते टाइम भाषा का प्रभाव भी रहा, क्योंकि भारत में विभिन्न प्रकार की भाषाएँ बोली जाती हैं, तो वो सभी भाषाएँ जो हैं एक दूसरे से बिल्कुल अलग भी होती हैं या कुछ मिलती जुलती भी होती हैं, लेकिन इतनी सारी भाषाएँ थी तो उन भाषाओं का भी प्रभाव जो है संविधान निर्माण के समय पड़ा। भाषाई अल्पसंख्यक चाहते थे कि मातृभाषा में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिले और भाषाई आधार पर प्रांतों का पुनर्गठन किया जाए। तो उनका ये विचार था कि जहाँ जिस भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं तो वहाँ पर प्रांतों को इस प्रकार बांट दिया जाए कि उसी तर भाषा के लोग जो विशेष होते हैं उनको वहाँ पे, जैसे पंजाब में पंजाबी या तमिलनाडु में तमिल भाषा, इसी तरह से तेलुगु, मराठी आदि भाषाओं के सभी अलग-अलग जगहों के लोग चाहते थे कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हो, ताकि उस क्षेत्रीय भाषा के आधार पर ही वो राजकार्य कर सकें या वहाँ पर शिक्षा प्रदान करने या अपने भाव अभिव्यक्ति को उनको स्वतंत्रता मिल सके। तो राष्ट्रीय भाषा के प्रश्न पर देश में भिन्न-भिन्न विचार थे। तो राष्ट्रीय भाषा के रूप में हिंदी या हिंदुस्तानी को अपनाना या, या किसी अन्य भाषा को अपनाया जाए या नहीं, तो उस पर भी लोगों के विचार अलग-अलग थे। संविधान सभा में कई प्रकार के विचार व्यक्त किए गए और अंत में हिंदी को राजकीय भाषा बनाया गया। यहाँ ध्यान रखना चाहिए कि हिंदी जो है वो राष्ट्रीय भाषा नहीं है बल्कि राजकीय भाषा है। राजकीय भाषा का मतलब है कि राज का कार्य करने के लिए हिंदी को चुना गया। प्रत्येक प्रांत को अपने काम करने के लिए वहाँ की क्षेत्रीय भाषा को चुनने का भी अधिकार था। जैसा कि आप देखते हैं कि हर प्रांत की अपनी एक क्षेत्रीय भाषा होती है, सेकंड लैंग्वेज होती है, जहाँ जिसमें वो अपना काम कर सकते हैं। जैसे पंजाब के लोग पंजाबी में, और इसी तरह से राजस्थान में राजस्थानी या गुजरात में गुजराती भाषा या महाराष्ट्र में मराठी, तो इस तरह से क्षेत्रीय भाषाओं में कार्य करने के लिए उन्होंने उसको चुना। क्वेश्चन नंबर 20 है, संविधान सभा में हुई चर्चाएँ जनमत से किस प्रकार प्रभावित होती थी? तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बार-बार आता रहता है। तो अब की बार भी प्री बोर्ड में ये क्वेश्चन आया था। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा, संविधान सभा में हुई चर्चाएँ जनमत से निम्नलिखित प्रकार से प्रभावित होती थी।
पहला यह है कि किसी भी प्रस्ताव पर संविधान सभा में होने वाली जो बहस होती थी वो समाचार पत्रों में छापी जाती थी ताकि जनसाधारण को इसकी जानकारी प्राप्त हो सके कि संविधान सभा में जो बहस चल रही है वो समाचार पत्रों में छप जाएगी तो लोगों को भी पता लग जाएगा कि सरकार क्या कर रही है, क्योंकि उस समय जो है संचार के साधन ज़्यादा विकसित नहीं थे, टीवी, मोबाइल वगैरह इस तरह की बातें नहीं थी, तो सम, जो आ, जो संविधान सभा में होने वाले कार्यों को लोगों तक पहुंचाने के लिए तो रेडियो या समाचार पत्र ही जो थे वो एक उपयुक्त साधन थे। तो इसीलिए जो है जो भी बहस होती थी वो समाचार पत्रों में छाप दी जाती थी। और इसके अतिरिक्त सभी प्रस्तावों पर सार्वजनिक रूप से बहस भी होती थी, यानी कि जो भी प्रस्ताव होते थे पब्लिकली उन पर डिबेट की जाती थी, बहस की जाती थी। लोग अपनी इच्छा अनुसार उनको देख सकते थे कि क्या जो बहस हो रही है, प्रस्ताव जो हैं उनको वो देख भी सकते थे। तो इस प्रकार जनता को आलोचना करने का अवसर मिलता था। तो जनता जो है उनको किस तरह से पसंद या नापसंद करती थी वो उन उसके लिए जनता को पूरा मौका दिया जाता था। किसी भी प्रस्ताव पर सहमति या असहमति का प्रभाव पड़ता था, यानी कि जो भी प्रस्ताव था उस पर देखा जाता था कि लोगों के प्रतिक्रियाएँ क्या होती हैं, तो उनकी सहमति या असहमति का भी प्रभाव जो प्रस्ताव होते थे जिन पे बहस चल रही होती थी संविधान सभा में, उनका असर पड़ता था। और दूसरा है इसके अतिरिक्त सामूहिक सहभागिता का भाव पैदा करने के लिए विभिन्न प्रस्तावों पर जनसाधारण के सुझाव भी आमंत्रित किए जाते थे, यानी कि जनता से ही ये सुझाव मांगे जाते थे कि वो क्या चाहते हैं, ताकि सामूहिक रूप से, यानी कि कुछ विशेष लोगों द्वारा ही संविधान बना कर रख दिया जाए ऐसा नहीं था, बल्कि वो चाहते थे कि एक सार सभी देश के लोग मिलजुल कर अपने विचार रखें और एक सर्वसम्मति वाली राय बनाने की कोशिश की जाती थी। तो उस पर विचार करने के पश्चात प्रस्तावों पर अंतिम निर्णय लिया जाता था। सभी बातों पर विचार किया जाता था, लोगों के विचारों पर भी, उनके द्वारा हुई बहसों पर भी, और उनके जो भी उनकी तरफ से जो सुझाव या प्रस्ताव आते थे तो उन पर भी विचार किया जाता था किसी भी अंतिम निर्णय पर पहुंचने के लिए। तो इस संदर्भ में सैकड़ों सुझाव मिलते थे, जिनमें कई जो हैं वो परस्पर विरोधी भी होते थे। तो कोई पक्ष में और विपक्ष में सभी तरह के प्रस्ताव सुझाव मिलते थे, तो उन पर विचार किया जाता था। तो ऐसी स्थिति में विधि निर्माताओं द्वारा, विधि का मतलब कानून, तो कानून बनाने वालों का कार्य जो है वो काफ़ी कठिन हो जाता था कि किस बात को स्वीकार किया जाए या किसे अस्वीकार किया जाए। कुछ सुझाव जो प्राप्त हुए वो निम्नलिखित थे, यानी कि जो जनता की तरफ से जो सुझाव आए वो इस प्रकार थे। पहला है ऑल इंडिया वर्णाश्रम स्वराज्य संघ कलकत्ता द्वारा जो सुझाव दिया गया था कि संविधान प्राचीन हिंदू कृतियों में उल्लेखित सिद्धांतों पर आधारित होने चाहिए। तो ये चाहते थे कि जो संविधान बने वो हिंदुओं के जो प्राचीन सिद्धांत थे, जो धार्मिक और उनके पीछे से जो परंपराएं चली आ रही थी उन्हीं पर आधारित होना चाहिए। ये ऑल इंडिया वर्णाश्रम स्वराज्य संघ कलकत्ता द्वारा दिया गया था। और गो हत्या और बूचड़खानों पर पाबंदी लगाने का भी उन्होंने सुझाव दिया। और बी है कि कथित निचली जातियों का समूह, तो स्वर्णों द्वारा जो उनके साथ दुर्व्यवहार किए जाते थे उन पर उन्होंने रोक लगाने के लिए और विधायिका और सरकारी विभागों और स्थानीय निकायों आदि में जनसंख्या के आधार पर सीटों के आरक्षण की व्यवस्था के लिए उन्होंने प्रस्ताव दिए थे। और तीसरा है भाषाई अल्पसंख्यक। तो भाषाई अल्पसंख्यक चाहते थे कि मातृभाषा में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उन्हें प्राप्त हो और भाषाई आधार पर प्रांतों का पुनर्गठन किया जाए, क्योंकि उस समय जो अंग्रेज़ों द्वारा जिस तरह से बनाए गए थे, कुछ प्रोविंसेस होती थी, उन्हीं के कुछ में बटे हुए थे। तो देश में बड़े-बड़े राज्य थे जैसे Madras presidency, Bombay presidency, central province और संयुक्त प्रांत आदि, पंजाब आदि बड़े-बड़े राज्य होते थे। तो वो चाहते थे कि प्रांतों का गठन जो है वो दोबारा से भाषा के आधार पर किया जाए। और धार्मिक अल्पसंख्यकों का भी जो विचार आए थे और वो विशेष सुविधाओं की मांग कर रहे थे कि धार्मिक अल्पसंख्यकों को जो, ताकि उन्हें धार्मिक स्वतंत्रता बनी रहे और वो अपने धर्म का पालन कर सकें, उसके लिए वो विशेष सुविधाओं की मांग कर रहे थे। तो विजयनगरम के जिला संघ और बम्बई के सेंट्रल ज्यूइश बोर्ड के भी सुझाव मिले। तो विधायिका सहित सभी सार्वजनिक स्थानों में उनके लोगों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व मिले। तो वो चाहते थे कि जो विधायिका है और उस उनके अलावा जो स्थानीय सार्वजनिक संस्थान है उनमें भी उन लोगों को पर्याप्त रूप से प्रतिनिधित्व मिले। और उपर्युक्त वर्णन से स्पष्ट होता है कि संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव चाहे प्रत्यक्ष रूप से नहीं हुआ था, परंतु उनकी कार्य पद्धति इस प्रकार की थी कि उनके निर्णयों पर जनमत का प्रभाव पड़ता था। क्वेश्चन नंबर 21 है, दमित समूहों की सुरक्षा के पक्ष में किए गए विभिन्न दावों पर चर्चा कीजिए। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि संविधान सभा में दमित समूहों की सुरक्षा के पक्ष में किए गए विभिन्न दावे निम्नलिखित हैं। यहाँ बता दें, दमित का मतलब होता है जिन्हें दबा कर रखा गया था, यानी कि जिनको अधिकारों से वंचित करके रखा गया, तो उनके सुरक्षा के जो पक्ष में जो बात दावे पेश किए गए वो इस प्रकार थे। पहला है कि संविधान सभा में दमित जातियों के अधिकारों को किस प्रकार परिभाषित किया जाए, यह एक समस्या थी।
और दूसरा है कि राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान अंबेडकर ने दमित जातियों के लिए पृथक निर्वाचिका की मांग की थी, जिसका गांधी जी ने यह कहते हुए विरोध किया था कि ऐसा करने से ये समुदाय, यानी कि ये दमित जातियों के समुदाय जो हैं, वो स्थायी रूप से शेष समाज से कट जाएंगे, क्योंकि दो जगह बंटवारा हो जाएगा अगर इस तरह से पृथक निर्वाचिका अगर ले ली जाएगी तो। जिस तरह से हिंदू और मुसलमानों में भारत और पाकिस्तान की तरह बंटवारा हो गया, उस तरह ये अगर पृथक निर्वाचिका ले लेंगे तो सामाजिक रूप से, चाहे बेशक देश के रूप में बंटवारा ना हो, लेकिन सामाजिक रूप से इनके बीच में दरार जो है इतनी बढ़ जाएगी कि ये शेष समाज से कट जाएंगे। तीसरा ये है कि कुछ समुदायों का आग्रह है था कि अस्पृश्यों की समस्या, यानी कि अनटचेबल जो जातियां समझी जाती थी, यानी कि जो जातियां अस्पृश्य या अनटचेबल समझी जाती थी, उनकी समस्या का हल जो है वो संरक्षक व बचाव नहीं है, क्योंकि उनकी अपंगता का कारण जाति विभाजित समाज के कायदे कानून और नैतिक मूल्य मान्यताएं हैं। यानी कि कुछ सदस्य ये कह रहे थे कि जो जातियां जो अस्पृश्य समझी जाती हैं, जिन्हें समाज हे दृष्टि से देखता है, उनका हल जो है, उनकी समस्याओं का हल है वो संरक्षण या बचाव से पॉसिबल नहीं है कि उनको नौकरियों में आरक्षण दे दिया जाए या उनके प्रोटेक्शन के लिए, बचाव के लिए कुछ कानून बना दिए जाए, क्योंकि जो उनने अपंग कर दिया गया था इतने वर्षों से, उनको अधिकारों से वंचित करके, सामाजिक रूप से अलग थलग करके, तो उसका कारण जो है वो कायदे कानून और नैतिक वो मान्यताएं हैं, मूल्य हैं, जो जातिगत आधार पर जो समाज जो हमारा बटा हुआ है उसके कायदे कानून हैं, ना कि देश के कायदे कानून। तो इसीलिए सामाजिक रूप से उनका ये था कि सामाजिक और आर्थिक सुधारों की आवश्यकता है, ना कि कायदे कानून में विशेष दर्जा दिए जाने की। तो समाज ने उनकी सेवाओं और श्रम का उपयोग करके शोषण किया, यानी कि उनसे काम तो करवाया, मेहनत भी कराई, सेवाएं भी ली, लेकिन उनका शोषण किया और उन्हें सामाजिक अधिकारों से, सामाजिक रूप से अपने से दूर भी रखा। अन्य जातियों के लोग उनके साथ घुलने मिलने में कतराते थे और उनके साथ खाना भी नहीं खाते थे। मंदिरों में भी उनको नहीं जाने दिया जाता था, या मंदिरों में जो ये लोग थे प्रवेश नहीं कर पाते थे। और इस तरह से ये जो जातियां हैं सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक रूप से तोड़ दी गई थी और उन्हें जो है बिल्कुल ही अलग कर दिया गया था। मद्रास के सदस्य के जे नागप्पा ने कहा कि वह हमेशा कष्ट उठाते रहे हैं, यानी कि जो दमित समाज के लोग हैं, जो दलित लोग हैं, वो हमेशा कष्ट उठाते रहे हैं, परंतु अब कष्ट नहीं उठाएँगे, यानी कि वो चाहते थे कि अब क्योंकि भारत आज़ाद हो गया है, स्वतंत्र हो गया है, तो ऐसा प्रावधान किया जाए कि अब उनको कष्ट ना उठाने पड़े। तो उन्होंने कहा कि हरिजन अल्पसंख्यक नहीं है, तो उन्हें अल्पसंख्यक का दर्जा नहीं दिया जा सकता क्योंकि वो संख्या में बहुत अधिक थे। जनसंख्या में जो उनका प्रतिशत था, भाग है, वो 20 से 25 प्रतिशत था। तो इस तरह से जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग जो है वो इस प्रकार था कि वो हरिजन अल्पसंख्यक नहीं हो सकते थे क्योंकि वो समाज के, कुल समाज की जनसंख्या का 20 से 25 प्रतिशत थे। तो उनकी पीड़ा का कारण सदा उनको हाशिए पर रखना था। तो वो अल्पसंख्यक होने की वजह से परेशान नहीं थे कि उन्हें अल्पसंख्यक घोषित कर दिया जाए और कुछ विशेष अधिकार दे दिए जाएं। वो कह रहे वो अल्पसंख्यक थे ही नहीं, वो जनसंख्या में 20 से 25 प्रतिशत थे, लेकिन उनका दुखों का कारण जो है, पीड़ा का कारण ये है कि उन्हें हाशिए पर रखा गया, यानी कि समाज से अलग थलग करके रखा गया था। तो उनको शिक्षा और शासन में हिस्सेदारी कभी भी नहीं दी गई, ना तो उनको शिक्षा का अधिकार दिया गया कि वो शिक्षा प्राप्त कर सकें, और समाज में उनको स्थान जो है वो दिया ही नहीं गया था। साथ ही साथ शासन में या सरकारी नौकरियों में भी हिस्सेदारी नहीं दी गई थी। मध्य प्रांत के जे खंडेलकर ने कहा कि हमें हजारों साल दबाया गया है कि हमारा दिमाग और देह काम नहीं करती और अब हमारा हृदय भी भाव शून्य हो चुका है, ना ही हम आगे बढ़ने के लायक रह गए हैं। तो उन्होंने कहा कि हजारों सालों से हमारे को राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से इतना दबाया कुचला गया है, इतना अलग थलग कर दिया गया है कि अब हमारा शरीर और मन दोनों ने ही काम करना बंद कर दिया है। हृदय में कोई भी भावना शेष नहीं बची है, कोई उमंग, कोई उम्मीद नहीं बची है और ना ही हम आगे बढ़ने लायक रह गए हैं। तो इससे पता लगता है कि ये समाज जो है कितनी फ्रस्ट्रेशन में था, कितना ज़्यादा जो है वो उम्मीद खो के आशाहीन हो चुका था। तो इस प्रकार संविधान सभा में दमितों के लिए विभिन्न प्रकार के दावे किए गए थे। अंत में संविधान सभा ने निम्नलिखित सुझाव दिए। तो इन सब बातों पर विचार करने के बाद जो सुझाव दिए वो इस प्रकार हैं कि पहला है कि अस्पृश्यता का उन्मूलन किया जाए और दूसरा है हिंदू मंदिरों को सब जातियों के लिए खोल दिया जाए और तीसरा है कि निचली जातियों को विधायिकाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया जाए। तो ये सुझाव जो हैं संविधान सभा में दिए गए। क्वेश्चन नंबर बाईस है, संविधान सभा में पृथक निर्वाचिका के प्रश्न पर विभिन्न सदस्यों द्वारा व्यक्त किए गए विचारों का वर्णन कीजिए। इस समस्या का हल क्या निकाला गया? तो पृथक निर्वाचिका के लिए जो दिया गया था उसमें क्या हल निकाला गया? तो इसका उत्तर है कि अल्पसंख्यक कौन है और उनके क्या अधिकार होने चाहिए, यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न था जिसका समाधान करना आवश्यक था। तो नेहरू जी ने अपने उद्घाटन भाषण में जनता की इच्छा का हवाला दिया था कि संविधान निर्माताओं को जनता के दिलों में समाई आकांक्षाओं और भावनाओं को पूरा करना है। इसीलिए संविधान सभा द्वारा विभिन्न प्रश्नों के परस्पर विरोधियों के बीच जो समाधान तक पहुँचने और एक आम सहमति बनाने का प्रयत्न किया गया कि क्योंकि अलग-अलग तरह के विचार आ रहे थे, अलग-अलग तरह की बातें आ रही थी और सभी की आकांक्षाएँ और अपेक्षाएँ और भावनाओं को जो उस समय जनता के दिलों में समाई हुई थी, जनता की इच्छाएँ थी, तो उनके बीच में परस्पर विरोधी जो बातें आ रही थी तो उनमें से एक निचोड़ निकाल कर किसी एक आम सहमति को बनाने का प्रयत्न किया जा रहा था। तो पृथक निर्वाचिका एक ऐसा ही प्रश्न था। इस पर कई सदस्यों ने अपने विचार व्यक्त किए जो निम्नलिखित हैं। पहला है कि 27 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मद्रास के बी पोकर बहादुर ने पृथक निर्वाचिका के पक्ष में निम्नलिखित विचार व्यक्त किए। पहला है कि अल्पसंख्यक सब जगह होते हैं, उन्हें हम चाहकर भी नहीं हटा सकते। हमें ज़रूरत एक ऐसे राजनीतिक ढांचे की है जिनके भीतर अल्पसंख्यक भी औरों के साथ सद्भाव से जी सकें और समुदायों के बीच मतभेद कम से कम हो। वो चाहते थे कि राजनीतिक ढांचा इस प्रकार का खड़ा किया जाए कि जो अल्पसंख्यक जो थे वो सबके साथ मिलजुल कर रहें और अपने आप को अलग ना समझें और जो मतभेद हैं विभिन्न समुदायों के बीच उन्हें कम से कम किया जा सके। और दूसरा है कि उन्होंने कहा कि राजनीतिक व्यवस्था में अल्पसंख्यकों का पूरा प्रतिनिधित्व हो और उनकी आवाज़ सुनी जाए और उनके विचारों पर भी ध्यान दिया जाए। तो तीसरा था कि देश के शासन में मुसलमानों की एक सार्थक हिस्सेदारी सुनिश्चित करने के लिए पृथक निर्वाचिका के अलावा और कोई रास्ता नहीं हो सकता। तो वो चाहते थे कि अगर मुसलमानों को अगर सार्थक हिस्सेदारी देनी है तो उनके लिए पृथक निर्वाचिका आवश्यक थी। और चौथा है, उनके अनुसार मुसलमानों की आवश्यकताओं को गैर मुसलमान अच्छी तरह से नहीं समझ सकते और ना अन्य समुदायों के लोग मुसलमानों का कोई सही प्रतिनिधि चुन सकते थे। तो उनका कहना था कि मुसलमानों के प्रतिनिधि ही उनकी आवाज़ सही तरीके से उठा सकते हैं और कोई गैर मुस्लिम जो है उनका प्रतिनिधित्व सही तरीके से नहीं कर पाएगा।
तो उपर्युक्त बयान से राष्ट्रवादी जो थे वो भड़क गए, क्योंकि वो मुसलमानों को पृथक निर्वाचन के पक्षधर बन रहे थे। तो उससे राष्ट्रवादी लोग थे, जो नेशनलिस्ट लोग थे, वो भड़क गए। संविधान सभा में बहस हुई मांग के विरोध में कई तर्क दिए गए जो निम्नलिखित थे। पहला है, आर बी धुलेकर ने बहादुर को संबोधित करते हुए कहा कि अंग्रेजों ने आरक्षण के नाम पर अपना खेल खेला है और उन्होंने इस तरह से ये अलग से पृथक निर्वाचिका का जो देकर देश को विभाजित करने का जो गेम खेला है डर्टी पॉलिटिक्स के लिए, तो उसको समझने की ज़रूरत है। तो इसकी आड़ में उन्होंने अल्पसंख्यकों को फुसला लिया है, यानी कि अल्पसंख्यकों को ये लग रहा था कि अंग्रेज उनके हितैषी हैं, इसीलिए जो है वो चाह रहे थे कि ये पृथक निर्वाचिका या धर्म के आधार पर जो आरक्षण की बात थी वो अल्पसंख्यकों को फुसलाने के लिए की गई थी। तो अब इस आदत को छोड़ दो, अब तुम्हें बहकाने वाला कोई नहीं है। वो कह रहे थे कि अंग्रेज अब चले गए हैं तो क्योंकि तुम्हें कोई बहकाने वाला नहीं है, इसीलिए इस पृथक निर्वाचिका की मांग की आदत को अब छोड़ दो। दूसरा यह है कि राष्ट्रवादी नेता सरदार पटेल ने कहा, पृथक निर्वाचिका एक ऐसा विष है जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है। यहाँ ये ध्यान देने की बात है, ये एक नंबर वाले क्वेश्चंस में भी ये लाइन आती है कि सरदार पटेल ने या किसने ये कहा था कि पृथक निर्वाचिका एक ऐसा विषय है जो हमारे देश की पूरी राजनीति में समा चुका है। तो ये किनका कथन है, तो नाम पूछा जाता है, तो इसका उत्तर सरदार पटेल है। तो ये अलग से भी एक नंबर वाले प्रश्नों में आ जाता है। तो यहाँ जो है राष्ट्र, उन्होंने कहा कि ये जो जहर के समान है, यानी कि ये पूरी तरह से हमारे देश की राजनीति में समा चुका है, जो ये जहर है पृथक निर्वाचिका का। तो इससे वो जो कह रहे थे कि ये हमारे देश के लिए बहुत हानिकारक है और जहर की तरह है। और उनकी राय में इस मांग ने एक समुदाय को दूसरे समुदाय से लड़वाया, यानी कि हिंदू मुसलमानों को आपस में भिड़ा दिया, उनके अंदर झगड़ा किया और राष्ट्र के दो टुकड़े हो गए। तो वो जो है इसीलिए इसको जहर की तरह मानते थे। उन्होंने कहा, क्या तुम इस देश में शांति चाहते हो तो पृथक निर्वाचिका को छोड़ दो। तो उन्होंने जो दलित अल्पसंख्यक वर्ग थे उनसे कहा कि अगर तुम देश में शांति बनाए रखना चाहते हो तो इसीलिए पृथक निर्वाचिका की मांग को छोड़ दिया जाए। गोविंद वल्लभ पंत ने कहा था कि पृथक निर्वाचिका राष्ट्र और अल्पसंख्यक वर्गों दोनों के लिए हानिकारक है। ये भी एक नंबर वाले प्रश्न में कई बार आ जाता है कि पृथक निर्वाचिका राष्ट्र और अल्पसंख्यक वर्गों दोनों के लिए हानिकारक है। तो विश्व वाली बात आती है तो वहाँ पर सरदार पटेल आएंगे और अगर हानिकारक वाली बात आती है तो गोविंद बल्लभ पंत आएंगे।
तो उनके अनुसार यह आत्मघाती मांग है। आत्मघाती का मतलब है स्वयं को ही मार देने वाली, यानी कि सुसाइडल डिमांड है, जो अल्पसंख्यकों को स्थायी रूप से अलग थलग कर देगी और शासन में उन्हें प्रभावी हिस्सेदारी भी नहीं मिल पाएगी। मुसलमान भी पृथक निर्वाचिका के पक्ष में नहीं थे। ये नहीं थे कि सारे मुसलमान चाहते थे कि पृथक निर्वाचिका दे दी जाए। काफ़ी मुसलमान ऐसे थे जो राष्ट्रवादी थे, भारत के हक में थे, वो चाहते थे कि पृथक निर्वाचिका नहीं मिलनी चाहिए। एजाज रसूल भी इसे आत्मघाती मानती थी। बेगम एजाज रसूल, जैसा कि आप नाम से ही समझ गए होंगे कि एक मुस्लिम थी, लेकिन वो पृथक निर्वाचिका को आत्मघाती मानती थी। सभा ने निम्नलिखित सुझाव दिए। तो पृथक निर्वाचिका पे जो सुझाव आए वो इस प्रकार हैं। वो भी अल्पसंख्यक होने का हरिजन लोग भी दावा कर रहे थे, तो उनको अस्पृश्यता को कानून बनाकर समाप्त कर दिया गया और सार्वजनिक स्थलों पर सभी लोग बिना किसी भेदभाव के आ जा सकते थे। मंदिरों आदि सार्वजनिक स्थलों पर भी सभी लोग जो हैं, चाहे वो किसी धर्म जाति के हों, वो वहाँ पर बिना किसी भेदभाव के आ जा सकते थे। और विधायिकाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण भी उनको दिया गया। तो इस तरह के प्रावधान करे गए। क्वेश्चन नंबर तेईस है, संविधान के अंतर्गत केंद्र और राज्यों में दिए गए शक्तियों के बंटवारे का वर्णन कीजिए। यह स्पष्ट कीजिए कि भारतीय संविधान केंद्र सरकार और राज्य के अधिकारों को किस प्रकार सुरक्षा प्रदान करता है। तो ये दोनों तरह से प्रश्न आता है, काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्ज़ाम में आया हुआ है। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि संविधान सभा में केंद्र सरकार और राज्यों के अधिकारों के विषय में काफ़ी चर्चा हुई और अंत में निम्नलिखित प्रकार से इनके अधिकारों को सुरक्षा प्रदान की गई। पहला है, शक्तियों के विभाजन के लिए तीन सूचियाँ बनाई गई। जो शासन की शक्तियाँ थी उनके तीन अलग-अलग सूचियाँ बनाई गई कार्यों की। पहली थी केंद्रीय सूची, दूसरी राज्य सूची और तीसरी समवर्ती सूची। तो ये बनाई गई। और केंद्रीय सूची के विषय जो थे वो केंद्रीय सरकार के अधीन थे और उसमें राष्ट्रीय महत्व के विषय थे। यानी कि जो पहली केंद्रीय सूची थी उसमें जो विषय लिए गए वो केंद्र सरकार के अधीन आते थे और उन पर केंद्र सरकार ही कानून बना सकती थी, क्योंकि वो सारे के सारे राष्ट्रीय महत्व के प्रश्न थे। और राज्य सूची के विषय जो हैं वो राज्यों के लिए थे, यानी कि राज्य उन पे कानून बना सकते थे। और समवर्ती सूची में जो विषय लिए गए थे उन पे दोनों सरकारें कानून बना सकती थी, यानी कि केंद्र सरकार भी और राज्य सरकार भी। लेकिन अगर समवर्ती सूची में केंद्र सरकार कानून बनाती है तो राज्य सरकार के द्वारा बनाए गए कानून को वो सुपरसीड करेगा, यानी कि वही माना जाएगा जो केंद्र सरकार का कानून होगा। तो इस तरह से समवर्ती सूची में जो विषय रखे गए थे उन पे दोनों सरकारें ही कानून बना सकती थी। तो इसके अतिरिक्त धारा तीन के अंतर्गत केंद्रीय सरकार आपातकालीन घोषणा के द्वारा राज्य सरकार की शक्तियाँ अपने हाथों में ले सकती थी। तो धारा तीन सौ छप्पन के अनुसार केंद्र सरकार जो है आपातकाल के दौरान, यानी कि जब देश संकट में हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट इमरजेंसी डिक्लेयर करके आपातकाल घोषित करके राज्य की जो भी शक्तियाँ थी, यानी कि राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय जो हैं वो अपने हाथ में लेकर उन पर का जो है खुद से कानून बना सकती थी। इस तरह से जो है देश के संघात्मक जो ढांचा था उसे एकात्मक कर दिया जाता आपातकालीन घोषणा के द्वारा। तो दूसरा यह है करों का विभाजन जो था कि आय की आर्थिक आधार भी ज़रूरी है राज्यों और के केंद्र के लिए, तो करों का भी विभाजन किया गया जो इस प्रकार था कि पहला है कि सीमा शुल्क और कंपनी कर जैसे थे, यानी कि कस्टम ड्यूटी और कंपनी टैक्सेस, ये सारी आय जो है केंद्र सरकार को दी गई। और दूसरा है कि आयकर और आबकारी शुल्क जो है, एक्साइज ड्यूटी जो है वो जो है केंद्र और राज्यों में बांट दी गई थी। और तीसरा है राज्य स्तर पे जो शुल्क लगाए जाते थे, यानी कि राज्य सरकारों द्वारा जो शुल्क लगाए जाते थे वो राज्यों को ही दे दिए गए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कुछ शुल्क ऐसे थे जैसे सीमा शुल्क और कंपनी कर, ये केवल केंद्र सरकार के पास रहते थे, लेकिन आयकर और आबकारी शुल्क यानी कि एक्साइज ड्यूटी जो होती थी उस पर केंद्र और राज्य सरकारें जो थी आपस में उनका बंटवारा कर लेती थी और राज्य स्तर पर जो जिस राज्य ने शुल्क लगाए थे वो राज्य सरकारों के पास ही रहते थे। तो इस तरह से तीन दोनों जो है केंद्र और राज्यों को अपने आर्थिक संसाधन जुटाने के लिए इस तरह से विभाजन किया गया। इसके अतिरिक्त तो कुछ कर जैसे ज़मीन और संपत्ति कर, बिक्री कर वसूल करने का अधिकार भी राज्यों को दे दिया गया, यानी कि जो संपत्ति कर, बिक्री कर वगैरह, सेल टैक्स वगैरह हैं और ज़मीन के ऊपर लैंड एंड प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह हैं, ये सारे टैक्सेस जो हैं ये राज्य सरकारों को ही दिया गया अधिकार कि वो इन्हें वसूल कर सकते थे। इस प्रकार केंद्र और राज्यों के अधिकारों को सुरक्षा प्रदान की गई। एक बिल्कुल स्पष्ट रूप से बता दिया गया कि ये ये जो कर हैं, ये आर्थिक संसाधन जो हैं किस के लिए हैं, तो ये क्लियर डिफाइन कर दिया गया। तो यह प्रयास किया गया कि राज्यों के अधिकार जो हैं वो सुरक्षित रहें, परंतु उस समय की परिस्थितियों को देखते हुए केंद्रीयतावाद को बढ़ावा मिला, जिसके परिणाम स्वरूप केंद्रीय सरकार को अधिक शक्तिशाली बनाया गया। तो जैसा कि हमने पिछले प्रश्नों में भी देखा है कि समय की मांग थी कि देश का विभाजन हो गया था, रिफ्यूजीज़ की समस्या थी, अल्पसंख्यकों की समस्याएँ थी, देश नया नया आज़ाद हुआ था और इसके इन सब चीज़ों के लिए जो है एक शक्तिशाली केंद्र की आवश्यकता थी। तो इसीलिए केंद्रीय सरकार को ज़्यादा शक्तिशाली बनाया गया बजाय के राज्य सरकारों के।
तो इसलिए संविधान में भारतीय संघ के घटक राज्यों के अधिकारों की तुलना में केंद्र के अधिकारों की ओर झुकाव जो है वो स्पष्ट रूप से दिखाई देता है कि संविधान जो है वो केंद्रीकरण करता है अधिकारों का बजाय के उसके जो है अलग अलग जो है भाग राज्यों में बांट कर उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के बजाय उसका जो झुकाव है वो केंद्र सरकार की तरफ को अधिक दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं, यानी कि यहाँ एक पैराग्राफ पैसेज दिया गया उसको पढ़ना है और उत्तर देना है। तो इसका शीर्षक है, अंग्रेज तो चले गए मगर जाते जाते शरारत के बीज बो गए। तो जो पैसेज है, जो गद्यांश है वो इस प्रकार है। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहा था, यानी कि उन्होंने जो कहा वो इस प्रकार है, यह दोहराने का कोई मतलब नहीं है कि हम पृथक निर्वाचिका की मांग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे लिए यही अच्छा है। तो यह बात हम बहुत समय से सुन रहे हैं, हम सालों से सुन रहे हैं। इसी आंदोलन के कारण अब हम एक विभाजित राष्ट्र हैं। तो वो कह रहे हैं कि पृथक निर्वाचिका की जो है वो अच्छी मांग नहीं है और हम बहुत समय से इसको पृथक निर्वाचिका की बात को सुन रहे हैं और इसी का कारण है, यही इसी आंदोलन पृथक निर्वाचिका वाले का कारण है कि भारत जो है एक संयुक्त राष्ट्र ना होकर एक विभाजित राष्ट्र हो गया है, यानी कि भारत और पाकिस्तान दो हिस्सों में बट गया है। क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पृथक निर्वाचिका हो? उन्होंने उन सदस्यों को जो पृथक निर्वाचिका की मांग कर रहे थे उनसे प्रश्न किया कि आप मुझे पूरे विश्व में ऐसा एक भी देश दिखा दो जहां अलग से निर्वाचिका, पृथक निर्वाचिका यानी कि सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया हो। तो अगर आप मुझे दिखा दें तो मैं आपकी बात मान लूँगा, लेकिन अगर इस अभागे देश में विभाजन के बाद भी पृथक निर्वाचिका की व्याख्या की व्यवस्था बनाए रखी गई तो यहाँ जीने का कोई मतलब नहीं होगा। तो उन्होंने कहा कि अब जब देश आज़ाद हो गया, विभाजन भी हो गया पृथक निर्वाचिका के आधार पर, फिर दोबारा से इस पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था को अगर आगे भी बनाया जाए तो इस देश में जीने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, यानी कि देश जो है वो तहस नहस हो जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि सिर्फ मेरे भले की बात नहीं है, बल्कि आपका भला भी इसी में है कि हम अतीत को भूल जाएं। तो वो चाहते थे कि जो अतीत में हुआ, पहले भूतकाल में हुआ, उन सब बातों को भूल जाएं कि हम पे क्या अत्याचार हुए हैं, हमारे साथ क्या भेदभाव हुआ है, उन सब बातों को भूल कर हमारे को नए तरीके से शुरुआत करनी है। एक दिन हम एकजुट हो सकते हैं और अंग्रेज़ तो चले गए हैं मगर जाते जाते वो शरारत के बीज बो गए हैं, तो हम इस शरारत को और आगे नहीं बढ़ाना चाहते। तो फिर वो सुन, क्योंकि वहाँ कुछ शोर शराबा हुआ होगा, तो कहते हैं सुनिए सुनिए, तो संबोधित करते हुए अन्य सदस्यों को। तो जब अंग्रेज़ों ने यह विचार पेश किया था तो उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि उन्हें इतनी जल्दी यहाँ से भागना पड़ेगा। तो वो सोच रहे थे अंग्रेज़ों ने एक बहुत दूर का जो है कौड़ी लेके आए थे, लंबे समय तक शासन करना चाहते थे, इसीलिए वो चाहते थे कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी लाए वो, और इस तरह से वो चाहते थे कि देश में लंबे समय तक शासन कर सकें। लेकिन उन्हें उम्मीद नहीं थी कि, कि उन्हें इतनी जल्दी यहाँ से भागना पड़ेगा। तो उन्होंने तो अपना शासन की सुविधा के लिए यह सब किया था। तो खैर कोई बात नहीं, आ, मगर अब वे अपनी विरासत पीछे छोड़ गए हैं। उन्होंने कहा अंग्रेज़ तो चले गए, लेकिन वो अपने पीछे उन लोगों को छोड़ गए जो वो उसी तरह की सोच रखते हैं जैसा कि अंग्रेज़ सोच रहे थे। तो वो अपनी विरासत पीछे छोड़ गए हैं और हमारे को उनके इन मंसूबों को कामयाब नहीं होने देना है। तो अब हम इससे बाहर निकलेंगे या नहीं, या इसी में फंसे रहेंगे। तो ये संविधान सभा में बहस के दौरान खंड पाँच में ये बात रखी गई थी। अब प्रश्न है, पृथक निर्वाचिका को एक बुराई क्यों माना गया है? तो इसका उत्तर है, पृथक निर्वाचिका को एक बुराई इसीलिए माना जाता है क्योंकि इसने एक समुदाय को दूसरे समुदाय से लड़ाया है। कि पृथक निर्वाचिका की वजह से ही हिंदू और मुसलमान आपस में लड़े। देश का विभाजन भी इसी आधार पर हुआ और असंख्य लोगों का रक्त भी बहा। क्वेश्चन नंबर दो है, सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा राजनीतिक एकता और राष्ट्र की स्थापना करने के लिए दिए गए तर्कों का उल्लेख कीजिए। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्होंने भारत को एक राष्ट्र के रूप में संगठित किया, तो उनका जो राजनीतिक एकता और राष्ट्र की स्थापना की, उनके लिए उन्होंने क्या क्या तर्क दिए उनको बताना है। तो इसका उत्तर है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने राजनीतिक एकता और राष्ट्र की स्थापना करने के लिए निम्नलिखित तर्क दिए। पहला है कि विश्व के किसी भी स्वतंत्र देश में पृथक निर्वाचिका नहीं है। उन्होंने कहा कि ऐसा पूरे दुनिया में एक भी देश नहीं है जहाँ अलग से निर्वाचिका दी गई हो। दूसरा है कि पृथक निर्वाचिका के परिणाम स्वरूप ही देश का विभाजन हुआ, क्योंकि वो अतीत में पहले हो चुका है, इसी की वजह से जो है भारत दो देशों में बट गया, एक संयुक्त देश ना होकर विखंडित देश बन गया। तो तीसरा ये है कि अंग्रेज़ों की ये शरारत थी और इसे आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, इसी में हमारी समझदारी है, नहीं तो देश फिर से छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाएगा। और चौथा जो ये है कि पृथक निर्वाचिका की व्यवस्था अगर रही तो यहाँ जीना जो है वो बेमतलब हो जाएगा। तो ये सब तर्क जो हैं उन्होंने दिए थे। क्वेश्चन नंबर तीन है, पृथक निर्वाचिका की धारणा ने पृथक देश को कैसे अंजाम दिया? कि पृथक निर्वाचिका की वजह से जो है पृथक देश किस प्रकार बन गया वो उसको बारे में आपको बताना है। तो पृथक निर्वाचिका की धारणा 1909 में बनाए गए पृथक चुनाव क्षेत्रों जो मुसलमानों के लिए अलग से बनाए गए थे 1909 में, तो उससे आरंभ हुई थी। तो इसका विस्तार जो है 1919 1935 के कानूनों के अंतर्गत किया गया, यानी कि उसे और आगे बढ़ाया गया। इसके परिणामस्वरूप सांप्रदायिकता में वृद्धि होती गई और 1937 में चुनावों के पश्चात कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मतभेदों में वृद्धि हुई और 1940 में मुस्लिम लीग ने मुस्लिम बहुल इलाकों में सीमित स्वायत्तता की मांग की। तो यही जो है धीरे धीरे जैसे ये कानून बनते चले गए और पृथक निर्वाचिका को आगे अंग्रेज़ों द्वारा बढ़ावा दिया गया, तो उसकी वजह से जो है उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव जब हुए तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग में मतभेद इतने अधिक बढ़ गए कि 1940 तक आते आते मुस्लिम लीग ने जो है मुस्लिम बहुल इलाकों में जो है सीमित स्वायत्तता की मांग करने शुरू कर दी, जो धीरे धीरे जो है पाकिस्तान के रूप में उभर कर बाहर आई। तो 1946 में कैबिनेट मिशन की असफलता से देश का विभाजन कमोबेश अपरिहार्य हो गया था, यानी कि कैबिनेट मिशन फेल होने के बाद ये बात अब मान ली गई थी कि देश का विभाजन कोई रोक नहीं सकता था। तो ये सब जो है पृथक निर्वाचिका की वजह से ही संपन्न हुआ। तो इस प्रकार देश का जो विभाजन हुआ वह पृथक निर्वाचिका के परिणाम स्वरूप आखिरकार पाकिस्तान के रूप में पृथक देश बन गया। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। खंडित निष्ठा के लिए कोई जगह नहीं। तो ये गद्यांश जो है इस प्रकार है। गोविंद वल्लभ पंत ने कहा कि निष्ठावान नागरिक बनने के लिए लोगों को समुदाय और खुद के बीच में रखकर सोचने की आदत छोड़नी होगी। तो वो कह रहे हैं कि अगर हम एक निष्ठावान नागरिक हैं देश के, तो हमारे को किसी समुदाय विशेष का व्यक्ति ना समझना चाहिए और उसी के अनुसार नहीं सोचना चाहिए। तो ये आदत जो है हमें छोड़नी पड़ेगी। लोकतंत्र की सफलता के लिए व्यक्ति को आत्म अनुशासन की कला का प्रशिक्षण लेना होगा। लोकतंत्र में व्यक्ति को अपने लिए कम और औरों के लिए ज़्यादा फिक्र करनी चाहिए, यानी कि लोकतंत्र में ये हमारे को सभी के विकास और सभी को आगे बढ़ने के बारे में सोचना पड़ेगा, ना कि निजी रूप से एक समुदाय वर्ग के विशेष के प्रति सोचना होगा। तो यहाँ खंडित निष्ठा के लिए कोई जगह नहीं है। सारी निष्ठाएँ केवल राज्य पर केंद्रित होनी चाहिए, यानी कि सबसे ऊपर जो है राष्ट्र होना चाहिए, नेशन फर्स्ट का नारा होना चाहिए।
यदि किसी लोकतंत्र में आप प्रतिस्पर्धी निष्ठाएँ रख देते हैं तो उसमें कोई व्यक्ति या समूह अपने अपव्यय पर अंकुश लगाने के बजाय बृहत्तर और अन्य हितों की जरा भी परवाह नहीं करता तो ऐसा लोकतंत्र का डूबना निश्चित है। यहाँ ये जो लाइनें हैं, इनको हम समझते हैं। वो कहते हैं कि किसी लोकतंत्र में अगर आप प्रतिस्पर्धी निष्ठाएँ रखते हैं, यानी कि एक से अधिक निष्ठाएँ रखते हैं और ये सोच कर करते हैं कि किस निष्ठा की वजह से आपको क्या लाभ हो सकता है तो इस प्रकार की प्रतिस्पर्धी निष्ठाएँ अगर आप रखते हैं तो और जिससे कोई व्यक्ति या समूह जो है अपने अपव्यय पर, यानी कि जो अपव्यय का मतलब होता है ज़रूरत से अधिक खर्चे पर अंकुश लगाने के बजाय जो बृहत्तर यानी कि बड़े रूप से या अन्यों के हितों की जरा भी परवाह नहीं करता तो फिर जो है लोकतंत्र डूब जाएगा। यानी कि आप अगर अपने अपने बारे में सभी लोग सोचने लग जाएंगे, सभी क्षेत्र, सभी भाषा, सभी धर्मों आदि के लोग अगर अपने अपने बारे में सोचेंगे तो लोकतंत्र का डूबना निश्चित है। अब इस पे पहला प्रश्न है, गोविंद वल्लभ पंत ने आत्मानुशासन की कला पर अधिक जोर क्यों दिया था? तो उत्तर है, गोविंद वल्लभ पंत ने आत्मानुशासन की कला पर अधिक जोर दिया क्योंकि उनके अनुसार हमारे भीतर यह आत्मघाती और अपमानजनक बात हुई है कि हम कभी नागरिक के रूप में नहीं सोचते बल्कि समुदाय के रूप में सोच पाते हैं। तो उन्होंने कहा कि भारत के अंदर ये दिक्कत है कि आज तक भारत जो सदियों से गुलाम रहा वो हमारी इस मानसिकता की वजह से है कि कभी भी हमने देश के नागरिक के रूप में नहीं सोचा बल्कि एक समुदाय विशेष के व्यक्ति के रूप में सोचा है। यानी कि हमारी जो वफादारी और सोच जो है वो एक छोटे समुदाय के लिए हो गई है और हम अपने आप को एक देश का नागरिक ना समझकर एक समुदाय विशेष का जो है अंग समझने लग जाते हैं। पंत के अनुसार निष्ठावान नागरिक बनने के लिए लोगों को समुदाय और स्वयं के बीच में रखकर सोचने की इस आदत को छोड़ना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर दो है, लोकतंत्र की सफलता के लिए किसे महत्वपूर्ण माना गया था? तो इसका उत्तर है कि लोकतंत्र की सफलता के लिए व्यक्ति को आत्म अनुशासन की कला का प्रशिक्षण लेना चाहिए, क्योंकि आत्म अनुशासन के बिना लोकतंत्र सफल नहीं हो सकता। तो लोकतंत्र की सफलता के लिए कि सभी नागरिकों के, सभी व्यक्तियों को आत्म अनुशासन की जो कला है उसका प्रशिक्षण लेना होगा, ऐसा अनिवार्य था। क्वेश्चन नंबर तीन है कि लोकतंत्र में हर एक को अपनी परवाह कम और अन्यों की अधिक करनी चाहिए, इस दर्शन पर यानी कि इस फिलॉसफी पर अपने विचार प्रकट कीजिए। तो इसका उत्तर होगा, पंत के अनुसार लोकतंत्र में हर एक को अपनी फिक्र कम और औरों की फिक्र ज़्यादा करनी चाहिए। यहाँ खंडित निष्ठा के लिए कोई स्थान नहीं है, यानी कि खंडित निष्ठा का मतलब है कि कभी आप किसी के प्रति निष्ठा व्यक्त करें फिर बाद में निष्ठा ख़त्म कर दें, तो इस तरह की निष्ठा की ज़रूरत नहीं है। सारी निष्ठाएँ केवल राज्य पर ही केंद्रित होनी चाहिए। लोकतंत्र लोगों की सरकार लोगों के लिए होती है। तो वो कहते हैं कि लोकतंत्र का मतलब होता है कि जो सरकार है वो लोगों के लिए है और लोगों के प्रति ही है और लोगों की ही है। इसमें किसी एक के स्वार्थ की पूर्ति ना होकर सबके कल्याण का उद्देश्य होता है। अतः लोकतंत्र की सफलता के लिए बृहत्तर हितों की चिंता करना आवश्यक है। तो वो कह रहे हैं कि अगर हम चाहते हैं कि देश का, राष्ट्र का कल्याण हो, तो हमारे कल्याणकारी उद्देश्य हो, तो हमारे को अपनी निजी और छोटी सोच को छोड़कर बृहत्तर यानी कि बड़े हितों में, ब्रॉड हितों में सोचना चाहिए। इसीलिए आज का राज्य जो है वो कल्याणकारी राज्य है। अब हम जो है मानचित्र पे देखते हैं, तो ये मानचित्र वाले प्रश्नों को करने के से पहले यहाँ पर मैंने जो है एक मानचित्र दिखाया है। ये मानचित्र जो है 1950 का मानचित्र है, यानी कि संविधान लागू होने से पहले का। ये मा जो है आप इसमें देख सकते हैं कि 1950 से पहले भारत जो है वो किस प्रकार से विभाजित था। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर राज्य है, ये बलूचिस्तान, ये सफ़ेद रंग से हैं। ये जो हैं राजाओं के, नवाबों के राज्य थे, जो कि अलग राज्य थे, जो देसी राज्य थे। ये बड़े-बड़े राज्य ही यहाँ दिखाए गए हैं, छोटे-मोटे राज्य भी काफ़ी संख्या में थे। और जो इस तरह से ये गहरी काली लाइनें जो इस तरह से इस डायरेक्शन में हैं, ये वो स्थान हैं जो कि मुस्लिम डिमांड थी जहाँ पे अलग देश बनाने की, उस पर जो अंग्रेज, जो मुस्लिम लोग जो हैं अलग देश की मांग जिस क्षेत्रों को लेकर कर रहे थे, ये वो वाले हैं जहाँ पे मुस्लिम लोग बहुसंख्यक थे। तो इस तरह की ये जो रेखाएँ हैं ये ब्रिटिश इंडिया है, जो मतलब कंपनी सरकार के बाद सीधा ब्रिटेन के अधिकार में चला गया था। और ये हिस्से भी उसी उसमें आते हैं, लेकिन ये वाला हिस्से वो हैं जहाँ मुस्लिम बहुसंख्यक थे। अब ये भारत का जो राजनीतिक मानचित्र है, इसमें हमारे को मानचित्र में कुछ राज्यों के नाम और वहाँ बोली जाने वाली भाषाओं के बारे में हमारे को एक एक करके हम इसकी जानकारी लेंगे, तो आपको उनको याद रखना है। तो पहला जो राज्य है, ये जो राज्य है ये आंध्र प्रदेश राज्य है और यहाँ जो तेलुगु और उर्दू भाषा जो है बोली जाती है। दूसरा राज्य जो है वो हमारा है अरुणाचल प्रदेश। हम अल्फ़ाबेटिकली लेके चल रहे हैं तो अरुणाचल प्रदेश जो है ये राज्य है। यहाँ पे मोनकप्पा, यहाँ पे मोनपा, मिजी, आका और निशिंग भाषाएँ बोली जाती हैं। तीसरा जो है वो है असम, ये राज्य असम है और यहाँ पे असमी भाषा या असमीज़ लैंग्वेज जो है वो बोली जाती है। अब अगला जो राज्य है ये बिहार है, तो ये बिहार राज्य जो है यहाँ पर हिंदी, मैथिली और भोजपुरी बोली जाती है। अगला जो राज्य है वो है छत्तीसगढ़, ये जो है छत्तीसगढ़ है। तो ये छत्तीसगढ़ के अंदर जो है हिंदी से मिलती जुलती स्थानीय भाषा बोली जाती है। इसके अलावा जो अब ये जो राज्य है यहाँ पे छोटा सा, ये गोवा राज्य है जो भारत का सबसे छोटा राज्य है। तो ये गोवा के अंदर जो है कोंकणी और मराठी बोली जाती है, जैसा कि आप देख रहे हैं ये महाराष्ट्र के पास है और कोंकण का इलाका भी इधर है, तो कोंकणी और मराठी भाषा जो है ये इसमें बोली जाती है। इसके अलावा जो अगला जो राज्य है वो है गुजरात, और जैसा कि आप जानते हैं गुजरात में गुजराती भाषा बोली जाती है। और इसके बाद जो राज्य है वो है हरियाणा, तो हरियाणा में हिंदी या हरियाणवी भाषा बोली जाती है। अगला ये है हिमाचल प्रदेश, और हिमाचल प्रदेश में हिंदी और पहाड़ी भाषा, डोगरी भाषा जो है वो बोली जाती है। ये जम्मू कश्मीर है, तो जम्मू कश्मीर के अंदर जो है उर्दू, कश्मीरी, पंजाबी, डोगरी और पहाड़ी भाषा बोली जाती है। इसके अलावा ये जो है लद्दाख है, लद्दाख के अंदर लद्दाखी भाषा बोली जाती है। और ये झारखंड राज्य है, झारखंड के अंदर भी हिंदी से मिलती जुलती भाषा बोली जाती है। तो ये कर्नाटक राज्य है और कर्नाटक राज्य में जो है कन्नड़ भाषा बोली जाती है। ये केरल है और केरल में मलयालम भाषा बोली जाती है। और ये मध्य प्रदेश है, यहाँ पर भी हिंदी भाषा बोली जाती है। अगला राज्य जो है वो है महाराष्ट्र, और यहाँ पे मराठी, कोंकणी आदि भाषाएँ बोली जाती हैं। और ये मणिपुर राज्य है और यहाँ पर मणिपुरी यहाँ की भाषा है। अगला राज्य जो है वो है मेघालय, और यहाँ पे खासी, गारो और अंग्रेजी भाषा बोली जाती है। इसके अलावा ये जो राज्य है ये मिजोरम है और यहाँ पे मीजो और अंग्रेजी भाषा बोली जाती है। और नागालैंड के अंदर जो है कोणक, अंगामी, सीमा और लोथा भाषा बोली जाती है। ये राज्य जो है उड़ीसा है और यहाँ उड़िया भाषा बोली जाती है। अगला राज्य जो है वो पंजाब है और जैसा आप जानते हैं यहाँ पे पंजाबी भाषा बोली जाती है। ये राजस्थान है, यहाँ पे हिंदी, राजस्थानी और मारवाड़ी भाषा बोली जाती है। और ये सिक्किम है और यहाँ पर लेपचा, भूटिया, सिक्किमी और हिंदी भाषा बोली जाती है।
इसके अलावा ये जो है तमिलनाडु है और यहाँ पे तमिल भाषा बोली जाती है। और त्रिपुरा में जो है बांग्ला, कोकबोराका और मणिपुरी भाषा बोली जाती है। उत्तर प्रदेश के अंदर हिंदी और उर्दू और उत्तराखंड के अंदर हिंदी बोली जाती है। पश्चिम बंगाल जो है यहाँ पर बांग्ला भाषा और तेलंगाना के अंदर तेलुगु और उर्दू भाषा बोली जाती हैं। आपने जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएं। अगर मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हो सके इस वीडियो को जितना भी हो आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर जहाँ भी आप जुड़े हैं वहाँ पर इसको शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।